Hello everyone, very good afternoon to all of you. I welcome you all on Adda247. So friends, आप सभी लोगों का वंस अगेन Adda247 पर welcome है। I hope you are fine and you are doing well. मैं उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे, आप सभी लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। Uh, तो एक बार क्विकली uh, सभी लोग कमेंट्स सेक्शन में बताइए दैट मेरा ऑडियो एंड वीडियो क्लियर है और सभी लोग कनेक्ट हो जाइए फटाफट सेशन में। सो, आज का ये इंटरेस्टिंग सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं and will focus on this particular session. Insurance से रिलेटेड एस्पेक्ट्स पर हम फोकस करेंगे, इस पर जो कि आपके अपकमिंग जो है एग्जामिनेशंस के लिए काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा। जिसमें अगर मैं एग्जामिनेशंस की बात करूँ, आपको सिक्स ऑफ फेब को आपको UIIC असिस्टेंट का आपका एग्जामिनेशन अलाइन है। एंड अपार्ट फ्रॉम that फरवरी के मंथ में ही हमें UIIC AO का भी पेपर देखने को मिल सकता है और उसके बाद आपके NICL AO के प्रीलिम्स और उसके बाद जो मेंस होगा वहाँ पर insurance भी आपको काम आते हुए देखने को मिलेगा। सो that means जो नेक्स्ट जो सिक्स मंथ्स हैं, जो अपकमिंग सिक्स मंथ्स हैं, नेक्स्ट सिक्स मंथ्स के अंदर हमें कई सारी insurance की वैकेंसीज हमें देखने को मिलेंगे। और इसके साथ ही साथ अगर आपने देखा होगा तो NIACL का भी शॉर्ट नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है, जिसमें अराउंड 300 वैकेंसीज जो है NICL के शॉर्ट नोटिफिकेशन में हमें देखने को मिली है। और उसका भी जो है फॉर्म भरना, फॉर्म फिलिंग जो है फर्स्ट ऑफ फेब से स्टार्ट हो जाएगी, तो उसका भी डिटेल नोटिफिकेशन एक दो दिन के अंदर आ जाएगा, तो वो भी आपको डिटेल नोटिफिकेशन उसका देखने को मिलेगा। साथ ही साथ आने वाले टाइम में हम LIC के भी एक्सपेक्टेड हैं वैकेंसीज, LIC की भी हमें वैकेंसीज देखने को मिल सकती हैं, LIC असिस्टेंट वगैरह बाकी vacancies. So moral of the story is that कि जो नेक्स्ट सिक्स मंथ्स हैं वो बहुत क्रूशियल है और बहुत सारे आपको insurance सेक्टर के अंदर वैकेंसीज देखने को मिलने वाली हैं। तो अगर आप अभी भी जो है पढ़ना नहीं शुरू किए हैं तो अभी भी पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। शुरुआत के जो सिक्स मंथ्स है उसमें बहुत सारे insurance के अंदर आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलने वाली हैं। और जैसे ही जो है नेक्स्ट सिक्स मंथ्स खत्म हो गए उसके बाद अगस्त से आपको IBPS की सीरीज सारी स्टार्ट हो जाएगी, जिसमें IBPS RRB PO, RRB clerk, IBPS PO, IBPS clerk, फिर again SBI PO, SBI clerk, है ना। कुछ लोगों में से आपका SBI clerk का मेंस भी होगा with in the next month. तो ये सारी चीज़ें हमें देखने को मिलेंगी। तो चलिए आज के सेशन में हम लोग, आज के इस मैराथन सेशन में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स जो है डिस्कस करना चाहेंगे। तो चैनल पर नए, चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए, है ना। और एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए फटाफट। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। एक काम करिएगा, सेशन को बाद में लाइक करिएगा, सेशन पहले पढ़ते हैं कुछ, है ना। चलिए तो सेशन स्टार्ट करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा। इस सेशन की पीडीएफ जो है वो पीडीएफ जो है आपको सेशन के बाद जो है टेलीग्राम चैनल जो है आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस टेलीग्राम चैनल में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, तो पीडीएफ मिल जाएगी। तो पीडीएफ के लिए बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये मैं पहले बातें इसलिए बता दे रहा हूँ आप लोगों को क्योंकि बाद में आप पीडीएफ की टेंशन ना लें। सो पीडीएफ की टेंशन ना लें, तो इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि पीडीएफ आपको मिल जाएगी सेशन के बाद जो है टेलीग्राम चैनल से, ठीक। Thanks for the compliment, ठीक। तो पीडीएफ आपको मिल जाएगी और बिल्कुल आराम से रिलैक्स होकर देखिए सेशन। बहुत ही ईजी लैंग्वेज में, बहुत ही आसान भाषा में हम insurance की टर्मिनोलॉजीज और insurance के इंपॉर्टेंट टर्म्स हम डिस्कस करने वाले हैं। ईएसआईसी भी आपको आने वाले टाइम में देख, जरूर देखने को मिलेगा। तो ईएसआईसी है, है ना, इसके अलावा ईसीजीसी है, जीआईसीआरई है, बहुत सारे वैकेंसीज हम एक्सपेक्ट करेंगे आने वाले टाइम में, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के सेशन में सबसे पहले हम लोग इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट पर डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, प्रिंसिपल ऑफ insurance.
आज के सेशन में मैं आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करूंगा important principle of insurance as well as I try to discuss some important insurance terminologies. तो आज के सेशन का हमारा मोटिव ये रहेगा कि ये दो एस्पेक्ट्स पर हम लोग इंपॉर्टेंट जो टर्मिनोलॉजीज हैं, साथ ही साथ प्रिंसिपल एस्पेक्ट पर हम लोग जो है पॉइंट जो है वो कवर अप करने वाले हैं। So let's start the discussion. सबसे पहले हम बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ insurance की। Now the point is what is principle of insurance. Principle of insurance basically क्या होगा या प्रिंसिपल बेसिकली क्या होते हैं? Principles are basically certain rules and regulations. कुछ सिद्धांत हैं, कुछ नियम कानून हैं जिनके बेसिस पर पूरा insurance का जो बिजनेस है वो टिका हुआ है, है ना। और अगर आप इन प्रिंसिपल्स को हटा दीजिए तो insurance का बिजनेस जो है सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो insurance को प्रॉपर तरीके से रन आउट करने के लिए, insurance पूरे सेक्टर को अच्छे से चलाने के लिए, insurance इंडस्ट्री को अच्छे से चलाने के लिए कुछ बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हमें देखने को मिलते हैं insurance के, और इन बेसिक प्रिंसिपल पर ही पूरा का पूरा insurance का बिजनेस टिका हुआ है। और वी जनरली हम एक्सपेक्ट करते हैं from the principle of insurance से एक से दो नंबर के क्वेश्चंस पूछे आते हैं। अगर आपके दिमाग में प्रिंसिपल ऑफ insurance का कंसेप्ट बैठ गया so this particular topic will be very easy easy for you, बहुत ही आसान रहेगा आपके लिए। और अदरवाइज जो है हम क्या करते हैं, प्रिंसिपल ऑफ insurance में हम कई बार भटकते रहते हैं कि किस प्रिंसिपल के अंदर क्या चीज़ थी, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल्स के हेल्प से आराम से चीज़ें समझेंगे। So let's start the discussion. चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम प्रिंसिपल ऑफ insurance की अगर हम बात करें तो friends will have total seven principle of insurance. Major अगर हम बात करें तो सेवन प्रिंसिपल ऑफ insurance हमें देखने को मिलते हैं और ये डिफरेंट insurance ऑफ प्रिंसिपल हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे। Session is in bilingual form, session English Hindi दोनों में हम कवर अप कर रहे हैं, तो बाइलिंगुअल फॉर्म में आपके लिए नोट्स अवेलेबल हैं, तो नोट्स की आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है ना। फिलहाल कुछ अभी लिखना है, आपको केवल पूरा कॉन्सेंट्रेशन, पूरा फोकस जो है सेशन पर बनाए रखना है, आपको ऑटोमेटिकली सारी चीज़ें समझ में आएंगी, दैट आई गारंटी है ना, वो मैं गारंटी लेता हूँ कि आपको समझ में आएगा सब कुछ, ठीक। चलिए, तो प्रिंसिपल ऑफ insurance में टोटल हमें सेवन प्रिंसिपल्स हमें देखने हैं। तो अगर हम नाम देखें अगर एक बार इनका, तो हमारे पास है principle of utmost good faith, फिर हम पढ़ेंगे principle of insurable interest, principle of indemnity, principle of contribution, फिर हम पढ़ेंगे प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन, फिर हम पढ़ेंगे principle of loss minimisation, and the next principle हम लोग सेवंथ वन देखेंगे प्रिंसिपल ऑफ कॉजा प्रॉक्सिमा। ये सेवन मेजर प्रिंसिपल हैं। इन प्रिंसिपल्स पर, इन सिद्धांतों इन सिद्धांतों पर और इन नियम कानूनों पर अगर मैं इनडायरेक्टली कहूँ तो insurance का पूरा का पूरा बिजनेस टिका हुआ है। अगर आप इन प्रिंसिपल्स को हटा दीजिए तो insurance बिजनेस पूरी तरीके से कोलैप्स कर जाएगा। और ये बेसिक फंडामेंटल्स हैं किसी भी insurance के पार्ट के अंदर, है ना। कुछ एमसीक्यूज भी है, कुछ एमसीक्यूज भी हम डिस्कस करेंगे, यस एब्सोल्युटली, ठीक। तो इस पर पूरा का पूरा insurance का बिजनेस टिका हुआ है, पूरा का पूरा insurance का कंसेप्ट इन पर है। चलिए स्टार्ट करते हैं डिस्कशन। सबसे पहला हम देखते हैं principle of utmost good faith. पहला प्रिंसिपल है हमारा principle of utmost good faith. यहाँ पर ये नोट्स पढ़ने की जरूरत नहीं, मैं जो बता रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनिए, ऑटोमेटिकली आपके दिमाग में सारी चीजें बैठ जाएंगी। Principle of utmost good faith friends, ये क्या है? ये भरोसे का सिद्धांत है, है ना। इसको हम भरोसे का सिद्धांत कहते हैं। मैं अगर आपको एक एग्जांपल दिखाऊं तो यहाँ पर आपको सुनीता और ये मुकेश दिख रहे हैं, जस्ट फॉर एग्जांपल पर्पस। ये सुनीता और मुकेश को अक्सर आपने जो है जब आप मूवी थिएटर्स में, मल्टीप्लेक्स में मूवीज़ देखने जाते हैं तो अक्सर इनको एज अ वार्निंग के तौर पर हमें दिखाया जाता है।
इन लोगों ने लिया था एक हेल्थ insurance, है ना, और जब इन्होंने हेल्थ insurance लिया था तो एट दैट टाइम इन्होंने insurance कंपनी को नहीं बताया था ये लोग तंबाकू, पान मसाला, बीड़ी, गुटखा, सिगरेट ऐसी जो है खतरनाक चीज़ों का सेवन करते हैं, ऐसी खतरनाक चीज़ें यूज़ करते हैं। और इन्होंने insurance कंपनी को बताया नहीं था और इन्होंने क्या किया था, insurance ले लिया था। चलिए, तो इन्होंने insurance कंपनी से झूठ बोल के insurance ले लिया, बट उसके बाद जब फाइनली क्लेम की बारी आई, जब बीमार हो गए, तो डिजीज़ जब बीमारी हो गई, उसके बाद जब बात आई क्लेम की कि पैसा इनका मिल जाए, इनको इलाज हो जाए, तो insurance कंपनी ने साफ साफ मना कर दिया इलाज करने से, इलाज करवाने से, इलाज का पैसा देने से। रीज़न क्या है? क्योंकि इन्होंने insurance कंपनी से झूठ बोलकर जो है पॉलिसी ली थी। तो पहला principle, principle of utmost good faith क्या कहता है कि whenever we take any particular insurance, जब कभी भी हम insurance लें तो उस पर्टिकुलर टाइम में जो भी insurance कंपनी के प्रोस्पेक्टिव से जो भी सारी रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन, जो भी सारी जानकारी, जो भी सारी बातें हमें पता है अपने बारे में अच्छे से, जो insurance कंपनी के लिए रिक्वायर्ड हैं, वो सारी बातें हम उसको सही तरीके से बताएं। अगर हमें कोई बीमारी है, कोई दिक्कत है हमारे साथ, कोई प्रॉब्लम है, तो वो सारी चीज़ें क्लियर कट insurance कंपनी को बताएं। और ये नियम केवल एक साइड से नहीं, दोनों साइड से काम करता है। insurance कंपनी की भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि सारी की सारी इन्फॉर्मेशन, सारी बातें, सब कुछ जो है, सारी बातें सही तरीके से वो भी जो बंदा insurance ले रहा है अपने कस्टमर्स को सारी क्लियर कट इन्फॉर्मेशन सही तरीके से बताए। तो ये दोनों साइड से ये प्रिंसिपल लागू होता है। तो पहला प्रिंसिपल क्या है? Principle of utmost good faith, इसको हम भरोसे का सिद्धांत कह रहे हैं। तो एक दूसरे, ये जो पूरा insurance का प्रिंसिपल है ये भरोसे पर, ट्रस्ट पर टिका हुआ है। और अगर इन दोनों में से कोई भी बंदा जो है झूठ बोलता है तो insurance का फिर कंसेप्ट काम नहीं करेगा। क्योंकि insurance बेसिकली है क्या फ्रेंड्स? insurance दो पार्टीज के बीच में एक एग्रीमेंट है जिसमें insurance कंपनी हमारे जो जोखिम है, हमारे जो रिस्क है, उन रिस्क को कवर अप करने के लिए काम करती है। तो अगर हम insurance कंपनी को अपनी सारी बातें सही ढंग से नहीं बताएंगे, सही तरीके से उसको सारी इन्फॉर्मेशन कन्वे नहीं कर, कन्वे नहीं करेंगे, तो ऐसे केस में insurance कंपनी किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर हमें क्लेम देने से या हमें जो पॉलिसी के बेनिफिट्स हैं, जो insurance के बेनिफिट्स हैं, वो हमें देने से मना कर सकती है। तो ये चीज़ हमें देखने को मिलेगी। तो जब कभी भी हम insurance लें, will have to make sure, हमें मेक श्योर करना है कि अगर हम किसी भी तरीके की एक्टिविटी हम कर रहे हैं, चाहे वो हमारी इनकम के बारे में, चाहे एज के बारे में, चाहे हमारी कोई करंट बीमारी चल रही इलनेस है उसके बारे में, या कोई फैमिली की मेडिकल हिस्ट्री रही है, या कोई खतरनाक किसी काम में हम काम कर रहे हैं, तो ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन, ऐसी कोई भी बात हमें insurance कंपनी से छुपानी नहीं है। And will have to tell all the things, each and everything to the insurance company in a clear cut manner. तो ये पहला प्रिंसिपल हमें देखने को मिलता है, principle of utmost good faith. ठीक है, तो principle of utmost good faith मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताया। तो ये क्या है? ये principle of utmost good faith ये कहता है कि जो हमारी insurance कंपनी है और जो हम इंश्योर्ड बंदे हैं, हम लोग एक दूसरे से सारी की सारी information truly true information share करेंगे। उसमें कोई फेक या कोई रिडंडेंट इन्फॉर्मेशन या कोई फॉल्स इन्फॉर्मेशन हम insurance कंपनी को नहीं बताएंगे और ना insurance कंपनी हमें बताएगी। और अगर ऐसा किसी भी point of view, point of time पर पाया जाता है तो एक कॉन्ट्रैक्ट हमारा जो insurance का है फिलहाल वो कैंसिल हो जाएगा और हमें फ्रेंड्स insurance के बेनिफिट्स बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। तो insurance का हमें कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। सिरे से insurance कंपनी, बीमा कंपनी नकार देगी कि सर आपको हम कोई बेनिफिट्स नहीं प्रोवाइड करने वाले।
तो कमेंट सेक्शन में बताइए, पहला प्रिंसिपल सभी को क्लियर है, that is principle of utmost good faith. Notes अंग्रेजी हिंदी दोनों में है, तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, पीडीएफ मिल जाएगी, आराम से इसको रिवाइज कर लीजिएगा। ठीक है, ध्यान से सुनेंगे, with the help of the example सारी चीज़ें आपके दिमाग के अंदर बैठ जाएंगी। दोबारा बस एक दो बार रिवाइज कर लेंगे तो आप आराम से इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में कर लेंगे। रटने की कोशिश मत करिएगा, समझ के पढ़िएगा तो चीज़ें आसान रहेंगी आपके लिए। चलिए, तो पहला पॉइंट हमें क्लियर है, अत्यंत अच्छे विश्वास का सिद्धांत या फिर principle of utmost good faith हम इसको कहते हैं। देखिए क्लियर है, सभी को समझ में आ गया? फिर मैं आगे बढ़ूँ, बताइए एक बार कमेंट सेक्शन में। चलिए, तो ये पॉइंट हमें क्लियर है। तो हमने देखा कि कोई भी अगर हम insurance लेते हैं तो विल मेक श्योर that कि हम सारी की सारी बातें सही ढंग से बताएं। चलिए दूसरे प्रिंसिपल ऑफ insurance की हम तरफ चलते हैं। दूसरा फ्रेंड्स प्रिंसिपल ऑफ insurance है प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। अच्छा, ये प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट क्या कहता है, इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए। ये friends principle of insurable interest ये कहता है कि हम उन्हीं चीज़ों का बीमा ले सकते हैं, हम उन्हीं चीज़ों का insurance ले सकते हैं जिनमें हमारा हित छुपा हो, जिसमें हमारा डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंटरेस्ट छुपा हो। कहने का मतलब क्या हुआ, ये जैसे अपनी कार है, है ना, ये आप लोगों की कार है भविष्य की, और अभी भी हो सकती है, तो ये आपकी कार है, तो आप क्या कर सकते हैं भाई, आप अपनी कार का insurance करा सकते हैं, अपनी कार का बीमा ले सकते हैं, हम अपने परिवार का insurance करा सकते हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स का insurance करा सकते हैं। लेकिन हम पड़ोसी की कार का, पड़ोसी के घर का, पड़ोसी की गाड़ी का, पड़ोसी के परिवार वालों का या बाहर किसी के परिवार का या किसी और व्यक्ति का हम बीमा नहीं ले सकते। We can't take that insurance. क्यों? क्योंकि उसमें हमारा कोई इंटरेस्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली नहीं छुपा है। तो याद रखिएगा, प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट क्या कहता है, ये ये बात कहता है कि सर आप उन्हीं चीज़ों का insurance ले सकते हैं जिनमें आपका इंटरेस्ट डायरेक्टली या इनडायरेक्टली छुपा हो और उस चीज़ के ना रहने पर आपको कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली लॉस होता हो, तो आप सर उन्हीं चीज़ों का insurance ले सकते हैं। जैसे मैं आपके मोबाइल का insurance नहीं करा सकता, मैं अपने मोबाइल का insurance करा सकता हूँ, क्योंकि मेरे मोबाइल के ना रहने पर मेरे को वहाँ पर जो है नुकसान होगा, लेकिन आपका मोबाइल अगर मिस हो जाता है तो उससे मेरे पर बहुत ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, सो मैं उसका insurance नहीं करा सकता। ठीक है, तो ये यही कहेगा कि भाई तू कर क्या रहा है, तो इसकी कार का बीमा नहीं करा सकते। हालांकि जब से ये चला गया है, आई थिंक शार्क टैंक की जो कहते हैं ना ऑडियंस थी एट दैट पर्टिकुलर टाइम, जो फर्स्ट सीजन के अंदर थी, वो कहीं ना कहीं सेकंड थर्ड सीजन जो आ रहा है उसमें कहीं ना कहीं डाउन हुई है, बट ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया पहला। दूसरा क्या है, प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। ये क्या कहता है, ये हम ऐसी चीज़ों का ही insurance करा सकते हैं, ऐसी चीज़ों का बीमा करा सकते हैं जिसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली अपना इंटरेस्ट छुपा हो। ठीक, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने आपको बताया, हम अपने घर की चीज़ों का बीमा करा सकते हैं, अपने फैमिली मेम्बर्स का बीमा करा सकते हैं, है ना, अपने से रिलेटेड चीज़ों का insurance करा सकते हैं।
ऐसा नहीं कि रास्ते में कोई भिखारी जा रहा है, कोई ऐसे घूम रहा है, उसको पकड़ के उसका बीमा करा दिया, टर्म insurance करा दिया, वो निपट जाए तो फिर हमें बहुत सारा पैसा मिल जाए, ऐसा नहीं कर सकते हम बिल्कुल भी, ठीक है। तो insurance का ये जो प्रिंसिपल है इसको हम प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट कहते हैं, बीमा योग्य हित का सिद्धांत कहते हैं। तो ये प्रिंसिपल साफ साफ क्या कहता है, ये क्लियर कट ये इन्फॉर्मेशन कहता है कि हम उन्हीं चीज़ों का insurance करा सकते हैं, हम उन्हीं चीज़ों का बीमा करा सकते हैं जिनका हित, जिनका डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंटरेस्ट हमारे साथ जुड़ा है, और उनके ना रहने पर हमें नुकसान होगा और उनके ना रहने पर हमें जो है कहीं ना कहीं नुकसान झेलना पड़ेगा। तो हम केवल क्या करेंगे, ऐसी चीज़ों का ही बीमा करा सकते हैं, ठीक। तो ऐसी चीज़ों का हम insurance करा सकते हैं और ऐसी चीज़ों को ही हम कवर करा सकते हैं, ठीक। तो दूसरा भी आई थिंक सभी को क्लियर है, principle of insurable interest. Comment section में बताइए हाँ सर समझ में आ गया अच्छे से। So will move on next one. ये प्रिंसिपल ऑफ insurance से आपको एक से दो या तीन क्वेश्चंस वी कैन एक्सपेक्ट, है ना। बाकी देखेंगे जब पेपर आएगा कितने क्वेश्चंस हैं, क्योंकि एज सच एग्जामिनेशन की तरफ से या एग्जामिनर की तरफ से ऐसा कोई number exactly not defined, but yes अगर पूछा जाएगा तो हम एक से दो तीन क्वेश्चन बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हैं। Principle of insurance is very important, ठीक है। चलिए इस सेशन से आपको दो से तीन चार क्वेश्चंस मिल सकते हैं, अगर पूछा गया तो बिल्कुल आप कवर अप कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट आपको क्लियर है। चलिए आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट प्रिंसिपल की तरफ चलते हैं। तो दो सिद्धांत हमने देख लिए। पहला प्रिंसिपल क्या था friends, principle of utmost good faith, जो कि भरोसे का सिद्धांत था, जिसमें हमें ये पता चला कि भाई हम उन्हीं चीज़ों का जो है, हमें जो सारी बातें हैं क्लियर कट इन्फॉर्मेशन हमें बतानी insurance कंपनी को, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम दोनों देखने को मिलेंगे। और दूसरा हमारे पास है इंश्योरेबल इंटरेस्ट, हम उन्हीं चीज़ों का insurance करा सकते हैं जिनमें अपना हित छुपा हो, जिनमें अपना डायरेक्टली एंड डायरेक्टली बेनिफिट छुपा हो, ठीक। तो ये दोनों पॉइंट्स हमें अच्छे से क्लियर हैं। चलिए नेक्स्ट प्रिंसिपल की बात करते हैं। अगला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ इंडेमिनिटी। ये प्रिंसिपल ऑफ इंडेमिनिटी क्या होता है बहुत ध्यान से समझिएगा, इसमें हम अक्सर कंफ्यूज होते हैं। तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ एक अच्छे से एग्जाम्पल की तरफ। ये प्रिंसिपल ऑफ इंडेमिनिटी क्या होता है, इसको अगर आप देखेंगे तो ये आपको बहुत अच्छे से समझा देगा। प्रिंसिपल ऑफ इंडेमिनिटी के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है भाई, insurance जो होता है वो हमारे लॉस को कंपनसेट करने के लिए होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपसे कहूँ कि जैसे ये मान लेते हैं हज़ार रुपये का रिमोट है, लेट्स सपोज थाउजेंड रुपीज़ का रिमोट है, और ये रिमोट अगर खो जाता है तो insurance कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मेरे को सर हज़ार रुपये तक मिल जाए, ताकि ये रिमोट मेरे पास जब था तब मेरी जो कंडीशन थी वही कंडीशन वापस आ जाए, अगर ये टूट जाता है, मिस हो जाता है तो। लेकिन ऐसा मैं नहीं कर सकता कि इस ये रिमोट है हज़ार रुपये का और मैंने पांच insurance कंपनियों से insurance करा रखा है और ये जो रिमोट टूट जाए या खो जाए तो मैं सभी से हज़ार हज़ार रुपये वसूल लूँ और मैं पाँच हज़ार रुपये इकट्ठा कर लूँ। रिमोट है हज़ार का, पाँच हज़ार रुपये इकट्ठा कर लिया, चार हज़ार का मुनाफा। So insurance is for what? Insurance is basically to compensate our loss. बीमा हमारे जो है कंपनसेशन, हमारे जो लॉसेस हुए हैं, जो नुकसान है, उसकी भरपाई के लिए होता है, ना कि प्रॉफिट के लिए होता है। तो जोर जोर से बोल के आपको स्कीम नहीं बतानी है कि एक चीज़ का बीमा चार पांच कंपनियों से मिलकर ले लिया।
और हम सोचे यार हम तो बड़े होशियार हैं और हमें चारों पांचों कंपनी से बढ़िया पैसा मिलने वाला है, पाँच लाख की कार है, चार कंपनियों से बीमा करा लिया और चारों कंपनियां चार चार पाँच पाँच लाख रुपए देंगी तो पंद्रह बीस लाख रुपए का जुगाड़ हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है insurance की दुनिया में। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्योंकि जब हम insurance के प्रिंसिपल हमें नहीं पता रहते तो ऐसी बहुत सारी कहते हैं ना बातें हमारे दिमाग में आती हैं और insurance कंपनी को हम बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर सकते हैं। तो ऐसे बिल्कुल हमें बचना है। insurance का काम यही है। प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी क्या कहता है? Insurance is for the compensation of loss. Loss होने से पहले की जो कंडीशन है उसमें हमें रीस्टेट उस कंडीशन में वापस ले जाने के लिए insurance होता है, ना कि इसलिए होता है कि हमें जो है वहाँ पर प्रॉफिट मिल सके या हमें मुनाफा हो सके। तो मुनाफे के लिए ये insurance हमें बिल्कुल भी नहीं देखने को मिलता। So insurance is not for the profit purpose, मुनाफे के लिए नहीं होता। ठीक, तो चलिए इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी हमें पता है। The principle of indemnity says that the insurance is not to make profit. Insurance friends profit के लिए नहीं होता है। यहाँ पर अगर हम देखें, the insurance is not for making the profit, this is not for the profit. ये प्रॉफिट के लिए नहीं होता है, ये किस लिए होता है? Only to compensate you against the losses incurred. जो लॉसेस इनकर्ड हुए हैं, जो घटना घटी जिसकी वजह से हमारा कुछ नुकसान हुआ है, उस नुकसान को वापस हम उसकी भरपाई करने के लिए ये होता है। So it is an assurance to restore to restore the same position which was there before the loss. तो नुकसान होने से पहले जो हमारी कंडीशन थी उस यथा स्थिति में वापस हमें ले जाने के लिए ये प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी जो है, प्रिंसिपल जो insurance है वो हमारे लिए काम करता है। तो I think तीनों के तीनों प्रिंसिपल आप सभी लोगों को अच्छे समझ में आ गए हैं। चलिए एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल क्या पढ़ा, आप थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करिए, ध्यान रखिए क्या था पहला प्रिंसिपल। पहला प्रिंसिपल था भरोसे का सिद्धांत, principle of utmost good faith, जिसमें हमें और insurance कंपनी को दोनों लोगों को एक दूसरे को सारी बातें क्लियर कट अच्छे तरीके से बतानी है, ठीक है, सही तरीके से बतानी ताकि आगे चल के कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। दूसरा हमारे पास प्रिंसिपल क्या है? दूसरा हमारे पास प्रिंसिपल है principle of insurable interest. Principle of insurable interest क्या कहता है? प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट कहता है हित का सिद्धांत, जिसमें यह कहा जाता है कि आप उन्हीं चीज़ों का insurance ले सकते हैं जिनमें आपका डायरेक्टली इनडायरेक्टली इंटरेस्ट छुपा हो। तो प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट हो गया। उसके बाद हमें देखने को मिलता है principle of indemnity. Principle of indemnity के अंदर हमने क्या पढ़ा? हमने ये पढ़ा कि insurance is for to compensation of the losses. हमारे जो नुकसान है, जो हमारे नुकसान हैं, जो घाटे हैं, उनकी भरपाई करने के लिए होता है, और नॉट टू मेक प्रॉफिट, ना कि फ़ायदा बनाने के लिए, ना कि प्रॉफिट कमाने के लिए, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, principle of contribution. Next one हम बात करते हैं प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स, मान लेते हैं मैंने कई सारे insurance कंपनी से insurance ले लिया, I taken insurance from the multiple insurance company, मैंने चार पांच बीमा कंपनियों से बीमा ले लिया। अब मैं दिमाग क्या लगा रहा हूँ, मैं सोच रहा हूँ कि यार अगर नुकसान हो गया तो पांचों कंपनी बढ़िया मोटा मोटा पैसा देगी, लेकिन ऐसा नहीं है। यहीं पर एक प्रिंसिपल आता है जो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी जो है उसको कवर अप करता है, उसको कॉम्प्लीमेंट करता है।
कि अगर आपने एक से अधिक बीमा कंपनियों से बीमा ले लिया है, if you have taken insurance from the multiple insurance companies for the same thing, अगर आपने एक ही चीज़ के लिए कई सारी कंपनियों से बीमा ले रखा है, कई सारी कंपनियों से insurance ले रखा है, तो ऐसे में सभी कंपनीज जो है, ऐसे में सभी कंपनीज जो है क्या करेंगी, सभी कंपनीज मिलकर जो है insurance कवरेज देने का काम करेंगी। तो ऐसे में insurance कंपनीज जो है सभी जो है कंपनीज के साथ मिलकर काम करेंगी। अरे भाई <laughs> खाना रोजी रोटी चल जाती, दैट इज द सैलरी, क्यों प्रवीण? चलिए, तो ये ध्यान रखिएगा। तो ये प्रिंसिपल ऑफ insurance हमें देखने को मिलता है। सभी insurance कंपनीज कंट्रीब्यूट करेंगी, तो जिसने जितना प्रीमियम भरा होगा उसके हिसाब से उतना उतना परसेंट सब कंट्रीब्यूशन कर देंगे। लेकिन आपको ध्यान रखना है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर ये जो सारे जो है प्रीमियम्स आपको जो डिफरेंट देखने को मिल रहे हैं, ये जो डिफरेंट प्रीमियम्स हैं, इन प्रीमियम्स के थ्रू जो टोटल कंपनसेशन मिलेगा, जो टोटल कंपनसेशन होना चाहिए, वो टोटल कंपनसेशन जो है उतना ही होना चाहिए जितना कि टोटल लॉस है। सो टोटल लॉस को हमें कंपनसेशन हमें देखना पड़ेगा। तो कहने का मतलब क्या है, अगर पाँच लाख का नुकसान हुआ है तो भले आपने पाँच insurance कंपनियों से insurance ले लिया है, लेकिन जो कंट्रीब्यूशन होगा वहाँ पर वो सभी insurance कंपनीज का इस तरीके से होगा कि हमें जो मैक्सिमम कंपनसेशन मिलेगा वो पाँच लाख तक का ही मिलेगा, not more than five lakh rupees. तो पाँच लाख रुपए का जो है कंपनसेशन हमें देखने को मिलने वाला है। तो इसको हम लोग प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन कहते हैं। So I think principle of contribution भी आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गया। What is the principle of contribution? Principle of contribution ये कहता है if the multiple companies, if we are taking insurance from the multiple companies, बिल्कुल आप ले सकते हैं, लेकिन जो सभी कंपनीज मिलकर हैं आपके टोटल लॉस को ही कंपनसेट कर देती हैं, कंपनसेट कर सकती हैं, उससे ज़्यादा पैसा आपको नहीं देंगी। और अगर आपने इन केस अगर उससे ज़्यादा पैसा ले लिया है तो उस केस में वहाँ पर आप कवरेज ले सकते हैं। अ, लक्ष्य जो बैच है, अ, that will start from tomorrow, वो ट्वेंटी नाइन से स्टार्ट होगा। अभी लास्ट में मैं आपको उसके बारे में बिल्कुल इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। UIIC का admit card Govind we are expecting within next one और टू डेज। थर्टी फर्स्ट, अ, जो है जनवरी से पहले वी आर एक्सपेक्टिंग, इकतीस तारीख से पहले हम एडमिट कार्ड एक्सपेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, UIIC का एडमिट कार्ड जो है आ जाएगा भाई, वैसे जनरली एक हफ्ते पहले आ जाता है, हफ्ते दस दिन पहले, तो आप इकतीस तारीख से पहले मान के चलिए आपके एडमिट कार्ड्स आएंगे। Don't worry about the admit cards, आपके एग्जाम की डेट आपको क्लियर है, फोकस ऑन दैट। रिवीजन अच्छे से करिए, रिवीजन करते रहिए, रिवीजन पर फोकस करिए, that will help you a lot. तो चलिए, I think principle of contribution भी सभी को समझ में आ गया कि अगर हमने फ्रेंड्स क्या किया है, मल्टीपल कंपनियों से insurance ले रखा है, तो ऐसे में सभी कंपनियां मिलकर लॉस को कंपनसेट करेंगी और वो जो टोटल लॉस है, जो टोटल वो हमें कंपनसेशन देंगी, टोटल हमें हर्जाना मिलेगा, वो टोटल लॉस से कभी ज़्यादा नहीं हो सकता।
ठीक। और अगर ऐसे केस में हमने किसी insurance कंपनी को धोखा देकर उसके साथ कुछ फर्जीवाड़ा कर कर अगर पैसा ले भी लिया है तो ऐसे में insurance कंपनी के पास ये राइट रहता है फिर से हमसे वापस पैसा वसूल ले, फिर से हमसे वापस पैसा रिकवर कर ले। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, योगदान का सिद्धांत क्या है, या सिद्धांत क्षतिपूर्ति के सिद्धांत का केवल एक परिणाम है। इस सिद्धांत के अनुसार बीमित कंपनी केवल अपने स्वयं के योगदान का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी है और उन्हें अन्य बीमाकर्ता से भुगतान किए गए अतिरिक्त धन को वापस वसूलने का भी अधिकार है। तो मेरा कहने का मतलब क्या हुआ, अगर हमने मल्टीपल कंपनियों से insurance ले लिया और ओवरऑल कंपनसेशन अगर ज़्यादा हो गया तो insurance कंपनी के पास ये अधिकार होगा कि हमसे जो एक्स्ट्रा पैसा है उस पैसे को भी वो वसूल सकते हैं। ठीक, चलिए, तो हमें चार प्रिंसिपल सभी को क्लियर हैं। N I C, N I C L A O का तो अभी टाइम लगेगा, आ, स्वरूप अभी तो उसका फॉर्म ही भरा गया है, so it will take time, it will take time, उसको अभी समय लगेगा। N I C L A O का काफ़ी देर में आएगा, उससे पहले तो आपको UIIC AO का ही देखने को मिल जाएगा जहाँ तक है। Yes absolutely, UIIC assistant, NICL assistant, even NICL AO, UIic AO, सब में insurance आएगा, सब में insurance आएगा, बिल्कुल आएगा भाई। insurance का मतलब पेपर देने जा रहे हो और पूछ रहे हो insurance आएगा कि नहीं आएगा, बिल्कुल भाई insurance आएगा, बिल्कुल हम एक्सपेक्ट करेंगे। अब कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस आएंगे that we can't predict, but हाँ आएगा जरूर, ये हम उम्मीद करते हैं पूरी। और ठीक है, बाकी यार आप insurance सेक्टर में काम करने जा रहे हो, जिस सेक्टर में आप काम करने जा रहे हो उस सेक्टर के बारे में तो इन्फॉर्मेशन पूछना बहुत ही जायज़ सी बात है। फॉर एग्जांपल, आप बैंक की तैयारी करते हो तो बैंक के टर्म्स, बैंक की terminologies, financial awareness, banking awareness सब पढ़ते हो। करंट अफेयर्स ज़्यादा आता है बट वो आप कवर अप कर रहे हो, तो करंट अफेयर्स भी आप कवर करते हो, उसमें जो banking financial awareness cover up करते हो। In the similar way insurance का पेपर देने जा रहे हैं तो insurance awareness आना ही आना है, and that's why will have to cover insurance. चलिए अगला हम देखते हैं principle of subrogation. Principle of subrogation friends बड़ा इंटरेस्टिंग है, केवल आप नाम से सुनेंगे तो नाम से हमको कम समझ में आएगा, इसीलिए मैं आपके लिए एक बढ़िया सा एग्जाम्पल बना के ले आया हूँ। इस एग्जाम्पल को ध्यान से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। देखिए क्या है एग्जाम्पल, ये है कि जैसे ये आपकी कार है, वही कार जिसका आपने insurance करा रखा था, और चोर ने क्या किया, आपकी कार चोरी कर ली। इस चोर ने बड़ा एफर्ट डाला और आपकी ये कार इसने चोरी कर ली। ठीक, कार चोरी कर ली, आपने पुलिस को इन्फॉर्म भी कर दिया था, और चूंकि कार को मिलने में समय लग रहा था तो ऐसे में क्या हुआ, ऐसे में insurance कंपनी ने आपके कार के 10-20 लाख रुपए मान लेते बन रहे थे, आपको पूरा कार का पैसा दे दिया, आपके कार के जो है पूरे पैसे आपको मिल गए। ठीक है, तो आपके कार के पूरे पैसे जो है आपको वहां पर क्या किए, वापस कर दिए गए। अब हुआ क्या, कुछ दिन बाद, कुछ दिन बाद क्या हुआ, कुछ दिन बाद जो है पुलिस ने बहुत मेहनत किया और पुलिस ने कार को बरामद कर लिया, मतलब जो कार हमारी चोरी हो गई थी वो पुलिस को वापस मिल गई। अब ऐसे में हम लोग क्या कह रहे हैं insurance कंपनी से कि साहब हमारी कार भी दे दो हमें, मतलब हम बहुत चालाक बन रहे हैं, हमने insurance कंपनी से कार का तो पैसा पहले ही ले लिया और अब कार मिल गई है पुलिस को, तो हम अपनी कार भी मांग रहे हैं। तो सुनिएगा ये प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन क्या कहता है। प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन ये कहता है कि अगर आपको insurance कंपनी ने किसी चीज़ का पैसा दे दिया है, किसी चीज़ का कंपनसेशन आपको दे दिया है, तो ऐसे में जो आपकी एसेट है जिसका नुकसान हुआ था उस पर मालिकाना हक, उस पर जो ओनरशिप है वो insurance कंपनी की हो जाएगी। चलिए और आसान भाषा में समझ-, समझाता हूँ आपको। जैसे मान लेते हैं अपनी कार है, कार का एक्सीडेंट हो गया, कार टूट फूट गई, कार बिल्कुल कबाड़े में बदल गई, तो insurance कंपनी ने हमें 5 लाख रुपए दे दिए कार के नुकसान के। लेकिन अब जो कार का कबाड़ा बचा हुआ, जो कार का स्क्रैप है, उस पर मालिकाना हक, उस पर ओनरशिप insurance कंपनी की हो गई। आप ये नहीं कहोगे insurance कंपनी साहब हमें कबाड़ा भी दे दो, हम उसको बेच के पैसा निकाल लें, नहीं, तो उस पर ओनरशिप किसके पास चली जाएगी? insurance कंपनी के पास। तो principle of subrogation is, is indirectly is providing right to the insurance company to have the ownership of the asset which is damaged. जो डैमेज एसेट है, अगर insurance कंपनी आपको उसका हर्जाना दे देती है तो फिर जो जिसका नुकसान हुआ है, जो संपत्ति, जो एसेट का नुकसान हुआ है, उस पर ओनरशिप की इसकी होगी, insurance कंपनी की होगी। तो insurance कंपनी वालों को ये बात बिल्कुल ध्यान में रखना। अ, देव, अभी लक्ष्य से रिलेटेड मैं, अ, बातें आपके साथ आगे डिस्कस कर लूँगा, उसके बारे में है आगे मैं थोड़ा सा इन्फॉर्म कर दूंगा कि लक्ष्य बैच में 150 आवर्स प्लस फाउंडेशन बैचेस है, जिसमें बैंकिंग अवेयरनेस, करंट अफेयर्स है ना, फाइनेंशियल अवेयरनेस, वो सारी चीज़ें आई कवर। ओके, 150 घंटे से ज़्यादा की क्लास होगी, 6 महीने से ज़्यादा का बैच होगा वो, that is the foundation one. I think principle of देखिए सब्रोगेशन सभी को समझ में आया, बताइए एक बार कमेंट सेक्शन में। तो प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन में हमने क्या समझा कि ये अधीनता का सिद्धांत है, ये मतलब ओनरशिप देता है insurance कंपनी को। अब पुलिस तो भाई अपनी ड्यूटी करेगी, आप लोगों का ध्यान पुलिस पर ही है भाई, पुलिस पर से ध्यान हटाओ, बीमा कंपनी पर ध्यान लगाओ। बीमा कंपनी को क्या फ़ायदा होने वाला है, बीमा कंपनी को नुकसान की भरपाई करने के लिए बैठी हुई भाई बीमा, बीमा कंपनी। तो अगर हमें कार का पैसा उसने दे दिया तो अब वो कार लेके चली जाएगी, ठीक है। सो कार अब किसकी हो गई, insurance कंपनी की। अब हम ये नहीं कह सकते कि insurance कंपनी, पुलिस वालों को भाई, पुलिस वालों को, पुलिस वालों को काम करने की अपनी सैलरी मिलेगी, तो पुलिस वालों का काम है, है ना, जो है हमें प्रोटेक्ट करना, सो उसके लिए पुलिस वालों को सैलरी मिल जाएगी। चलिए देखते हैं क्या है भाई अधीनता का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार एक बार बीमित व्यक्ति को उसकी बीमित संपत्ति के नुकसान के कारण हुए नुकसान के लिए भुगतान कर दिया जाता है, तो ऐसी संपत्ति का स्वामित्व, मतलब उसकी जो ओनरशिप है, अब insurance कंपनी के पास चली जाती है। सो ओनरशिप किसके पास चली जाती है, insurance कंपनी के पास। इसको अंग्रेजी में भी देख लेते हैं। As per this principle, once the insured is paid for the losses due to the damage of his insured property, then the ownership right of the such property shift to the insurer. तो ओनरशिप जो राइट है वो किसके पास चला जाता है भाई, insurance कंपनी के पास चला जाएगा, लेकिन आपको उसका पूरा पैसा मिले तब।
insurance कंपनी जब कार टेक ओवर की थी तो उसकी वैल्यू भी कम होगी और कस्टमर को फुल पेमेंट करेगा। नहीं, it's depend on, it's depend on कि आपकी आईडीवी वैल्यू कितनी है। आईडीवी वैल्यू का मतलब क्या होता है, जब आप कार लेते हैं तो जब नई नई कार रहती है तो उसका insurance ज़्यादा पैसे का होता है, मतलब ज़्यादा पैसे का होता है, मतलब ज़्यादा आपको क्लेम वैल्यू मिलेगी। भाई नई नई कार है, चोरी हो गई तो मान लेते पाँच लाख की कार है तो चार लाख मिल गए। अब वही कार सात साल पुरानी हो गई तब हमें चार लाख थोड़ी मिलेगी, तो उस समय उसकी insurance वैल्यू मान लेते हैं एक लाख रुपए है या पचास हज़ार रुपये, तो जो उस समय insurance की वैल्यू होगी वो आपको मिल जाएगी। ठीक है, कार की हमेशा टाइम टू टाइम उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट होती जाती है, डेप्रिशिएशन वहां पर लगता है और वो कैलकुलेशन उसी हिसाब से होती है। मान लेते कार वापस मिल जाती है, आप insurance कंपनी से कहते हो साहब लोग कार का पूरा पैसा ले लो जो आपने दिया है और हमें कार दे दो, तो कोई दिक्कत नहीं, insurance कंपनी खुशी खुशी आपको कार आपकी दे देगी और पूरा पैसा जो उसने आपको दिया वो आप पैसा आपसे ले लेगी। ठीक है, उसमें आप कर लो कॉम्प्रोमाइज, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको दोनों नहीं मिलेगा। You can't get both the things. आप सोचो पैसा भी मिल जाए और जो कार मिली है वो भी मिल जाए, सो दोनों हमें नहीं मिलने वाला। अगर आप चाहते हो, आपको लगता है कि आपकी कार मिल गई है, कार से हमारा काफ़ी लगाव है, तो ऐसे केस में आप insurance कंपनी ने जितना आपको पैसा दिया है उसको रिटर्न कर दीजिए और अपनी कार ले लीजिए। उसमें insurance कंपनी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं। वो कार का वैसे भी करेंगे क्या, वो तो बेचेंगे, वो खुद थोड़ी चलाएंगे। ठीक है, I think ये पॉइंट आप सभी लोगों को क्लियर है। So this is what, this is principle of subrogation. And what is principle of subrogation? ये ओनरशिप का राइट दिलाता है insurance कंपनी को in case if the insurance company has paid the entire compensation to the insured person. जो बीमित व्यक्ति है अगर उसको पूरा पैसा दे देती है insurance कंपनी, जिस एसेट का डैमेज हुआ है, जिस एसेट का नुकसान हुआ है, तो ऐसे में जो उस पर मालिकाना हक है वो भाई किसका चला जाएगा, मालिकाना हक मिल जाएगा insurance कंपनी को। समझ में आ गया इतना? Let me know in the comment section. हाँ सर अच्छे से समझ में आ रहा है। So this one is also clear to us. Okay, चलिए तो इसके बाद हम अगले प्रिंसिपल की तरफ चलते हैं। तो ये हमने देखा। अगला हमारे पास प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन। अगला है हमारे पास principle of loss minimisation. Session के अंदर ही सारी चीजें ध्यान रखिए, सेशन के अंदर ही आपको ये बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए। प्रिंसिपल ऑफ insurance, सातों के सातों प्रिंसिपल आपके बिल्कुल टिप्स पर होने चाहिए। जैसे आपको अपना नाम याद है वैसे insurance के प्रिंसिपल्स आपको याद होने चाहिए। और मैं सेशंस के अंदर मैं कोशिश करूंगा आपको सेशन के अंदर ही पूरी तरीके से ध्यान हो जाए, याद हो जाए। ठीक है, चलिए प्रिंसिपल ऑफ मिनिमाइजेशन, जब हम चीज़ें समझ लेते हैं तो हमें उसको ध्यान रखना आसान हो जाता है। ठीक, चलिए अगला हम लोग बात करते हैं friends principle of loss minimisation. ये प्रिंसिपल क्या है, बहुत ध्यान से देखिएगा, इसको समझते हैं। मान लेते हैं ये अपनी कार है, है ना, और कार में अनफॉर्चुनेटली कोई दुर्घटना घटी और कार में लग गई क्या, आग लग गई, कार में आग लग गई है। तो ऐसे में कार में शुरुआत में थोड़ी सी आग लगी हुई थी, ठीक है, और हम अगर चाहते तो आग बुझा सकते थे, लेकिन हमने थोड़ा सा उस पर और मिट्टी का तेल डाल दिया, पेट्रोल थोड़ा सा और डाल दिया कि कार पूरी जल जाए, नुकसान हो जाएगा पूरा, insurance कंपनी पूरा पैसा देगी।
अब ये प्रिंसिपल इसी चीज को रोकता है। insurance का लॉस मिनिमाइजेशन का प्रिंसिपल क्या कहता है कि अगर भाई कभी कोई घटना घटती, कोई नुकसान होता है, तो हमें एज अ मॉरल वैल्यू के तौर पर हमें उस नुकसान को, उस डैमेज को कम करने का प्रयास करना चाहिए। भाई आग अगर लगी है कार में, मान लेते हैं उसका बीमा भले है, लेकिन अगर कार को हम बुझा सकते हैं, आग, कार को नहीं, आग को अगर बुझा सकते हैं या उसको कम कर सकते हैं, तो उसका हमें प्रयास करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम अपना हाथ भी जला लो उसमें, नहीं, आप कम करने का उसको प्रयास करिए। नहीं होता कोई दिक्कत नहीं, वो कंपनसेशन तो देगी। एक और एग्जाम्पल सुनिएगा। कार, बाइक या किसी चीज़ का हमारा चोरी का insurance होता है कि कार चोरी हो जाए तो पैसा मिलता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि कार में चाबी लगा के छोड़ के आप चले जाओ कि चलो चोरी हो जाएगी कोई दिक्कत नहीं, बीमा कंपनी तो पैसा देगी। नहीं भाई, कार में प्रॉपर लॉक वॉक लगा के सेफ्टी की तरीके से आप उसको रखने की कोशिश करिए। इनकेस फिर भी अगर चोरी हो जाती है तो insurance कंपनी तो हमें पैसा देगी। तो ये है principle of loss minimisation. Principle of loss minimisation क्या कहता है हमेशा, और सबसे ज़्यादा आपको पता है, सबसे ज़्यादा जो वायलेशन होता है वो इसी नियम का होता है। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए जैसे मान लेते किसी की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, उसकी कार का एक साइड का गेट टूट गया, तो वो क्या करता है बंदा, insurance क्लेम लेने के लिए कार को एक बार और ठोकता है, कार को एक बार और लड़ाता है और दूसरे साइड का भी गेट तोड़ देता है या इधर के कुछ और पार्ट डैमेज कर देता है, क्योंकि ताकि वो जब क्लेम ले तो पूरा पूरा सारा गाड़ी का मेजर पार्ट सारा नया हो जाए। और इस सबसे ज़्यादा जो, अ, वायलेशन अगर हम कहें किसी नियम का जो होता है, यही है प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन का। तो लॉस मिनिमाइज करने की जगह अगर कोई घटना घट जाती है तो लोग थोड़ा सा लॉस बढ़ाते हैं ताकि उनको ज़्यादा कंपनसेशन कवरेज मिल पाए। आप इस बात से एग्री करेंगे कि नहीं एग्री करेंगे? है ऐसा कि नहीं भाई बताइए कि गाड़ी एक एक्सीडेंट में एक बार पलटी है, एक बार गिरी है, तो उसको दो तीन बार गिराया जाता है सो that ज़्यादा कंपनसेशन मिल पाए। आ, अभी तो, अभी तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं, within few, within a month we can expect. ठीक है, चलिए, तो ये पॉइंट क्लियर है, आ गया सभी को समझ में। तो हमें देखने को मिलता है क्या प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन क्या कहता है भाई? प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन हमें जो है लॉस को कंपनसेट करने के लिए, नुकसान को कम करने के लिए, घाटे को कम करने के लिए काम करना चाहिए। ऐसा नहीं बाइक का insurance तो बाइक में चाबी लगा के खुली छोड़ के घूम रहे हैं आराम से कि चोरी हो जाएगी क्या टेंशन लेनी, insurance कंपनी अपना भरेगी। तो इसका जो है सबसे ज़्यादा वायलेशन होता है। So let's talk about this one. As per this principle, it's the insured duty to responsibility to take all the actions to minimize the losses. If it is not their control, the insured persons should take all the necessary steps to control and reduce the losses if possible. तो अगर पॉसिबल है, अगर पॉसिबल है तो कोशिश करना है हमें नुकसान को कम से कम करने की, कम से कम नुकसान करना है, ज़्यादा नहीं करना है। ठीक, इस सिद्धांत के अनुसार यदि वह उनके नियंत्रण में है तो नुकसान को कम करने के लिए सभी कार्रवाई बीमित कर्तव्य, उसका जो कर्तव्य भी है और उसकी जिम्मेदारी भी है और साथ ही साथ उसको वो कम करना भी चाहिए, है ना, उसके लिए काम करना चाहिए। बीमित व्यक्ति को यदि संभव हो तो नुकसान को नियंत्रित करने के लिए काम करना चाहिए, सभी आवश्यक कदम उठाने चाहिए, लेकिन यहाँ कोई आवश्यक कदम जल्दी नहीं उठाता है, ठीक है, ऐसा हमें देखने को मिलता है। हाँ, फॉर पीपल, लोगों के लिए क्या बन जाता है, principle of loss minimization, principle of loss maximization बन जाता है। सही कहा निमेश, बिल्कुल, हाँ, ऐसा ही हम कुछ उल्टा उसको काम करते हैं, ठीक है। तो ये प्रिंसिपल insurance कंपनी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए जो है ध्यान रखिएगा, आजकल insurance कंपनीज बहुत स्मार्ट सर्वेयर्स रखती हैं। सर्वेयर्स क्या होते हैं, जब कहीं भी कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई भी चीज़ हो जाता है, तो वहाँ पर एक सर्वेयर आता है। सर्वेयर बेसिकली वो बंदा होता है जो जब एक्सीडेंट वगैरह होता है, ऐसा कुछ होता है, तो वहाँ पर वो सारा असेसमेंट करता है कि अच्छा ये गाड़ी इस साइड से टकराई है। जैसे सीबीआई वाले अपनी इन्वेस्टिगेशन के लिए नहीं भेजते, वैसे इन्वेस्टिगेशन के लिए insurance कंपनी की तरफ से एक सर्वेयर आता है। वो पूरा इनडायरेक्टली सीन रिक्रिएट करके सोचता है कि किस तरीके से गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ होगा और इस तरीके के एक्सीडेंट होने में किस किस तरीके की चीज़ें डैमेज होती हैं, क्योंकि ऑलरेडी वो इतने सारे केसेस हैंडल करता है तो उसको आइडिया रहता है। अगर आपने उसमें ज़बरदस्ती कहीं आपकी गाड़ी पहले से ठुकी हुई थी, पहले से कहीं लड़ी हुई थी और उसमें डेंट था या कुछ नुकसान हो रखा था पहले से ही, तो वो साफ साफ वो क्लेम में उसको नहीं डालता। वो कहता कि सर ये देखिए, ये तो आपकी गाड़ी में डेंट पहले से लगा हुआ है, ये अभी ये एक्सीडेंट का डेंट नहीं है, तो चूंकि पहले का है so we are not going to cover this one. तो वो प्रॉपर तरीके से उसका इंस्पेक्शन करते हैं, फिर जो है क्लेम देते हैं। तो आजकल जितनी आसानी से क्लेम दिखाता है वो एको हेल्थ insurance वाला, अच्छा ये किया क्लेम हो गया, उतना आसानी से होता नहीं। It will take a little bit time. Swaroop, N I C L A O की अभी एग्ज़ाम की डेट रिलीज़ नहीं हुई है और अगर हम एक्सपेक्टेशन की बात करें तो फरवरी के लास्ट या मार्च के स्टार्टिंग में उसका प्रीलिम्स का पेपर या फरवरी के लास्ट तक, और उसके बाद जो है उसका मेंस का पेपर मार्च या अप्रैल के स्टार्टिंग में, ठीक है। तो N I C L A O की अभी फिलहाल डेट नहीं आई है। N I A C L assistant का नोटिफिकेशन, शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है और फर्स्ट ऑफ फेब से उसके फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, तो आपके लिए एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके सामने आ रही है, ठीक है। तो आपके सामने U I C A O, N I C L A O और साथ ही साथ N I A C L assistant और UIIC assistant का तो पेपर छः तारीख को है। तो आपके सामने फोर insurance की वैकेंसीज आपके बिल्कुल सामने है। दिल लगाकर बिल्कुल अच्छे से मेहनत कर लीजिए, किसी भी जगह insurance कंपनी में लग जाए, insurance सेक्टर के अंदर लाइफ बहुत ही सुकून की होती है और सैलरी भी अच्छी खासी है। एओ की सैलरी की अगर मैं बात करूँ, eighty thousand plus per month salary है आपके एओ की, चाहे आप NICL में एओ लगे चाहे UIC के अंदर एओ लगे, एक एटी एट थाउजेंड, एक की अराउंड एटी फाइव थाउजेंड है। तो अच्छी खासी एटी थाउजेंड प्लस सैलरी है, मोटी तनख्वाह मिलती है। insurance सेक्टर में काम भी उतना ज़्यादा नहीं है जितना बैंकिंग सेक्टर के अंदर है। I am not criticising banking sector, मैं बैंकिंग सेक्टर ऐसा नहीं करूँ बेकार है, बट insurance सेक्टर में you are having a greater kind of a जॉब सेटिस्फैक्शन प्रोस्पेक्टिव से अगर बात करूँ, कम वर्क कल्चर की अगर मैं बात करूँ, है ना, तो उन सब प्रोस्पेक्टिव से थोड़ा सा आपको बैंक से बेटर देखने को मिलेगा। तो अभी फिलहाल छः महीने हैं आपके पास, अच्छे से लग के तैयारी करिए, insurance में कहीं ना कहीं आपका जरूर हो जाएगा, ठीक है। And the syllabus is same, सभी को सेम ही करना जो बैंक में आप करते हो, quant, reasoning, English, current affairs, banking awareness, सब कुछ सेम है, कंप्यूटर सब कुछ सेम है। रेस्ट आपको क्या चेंज करना है, only the insurance part you will have to add, बाकी सब कुछ आपका सेम है। No, there is no way Saumya ma'am, there is no way to change the exam centre. अगर आपने UIIC का फॉर्म ऑलरेडी फिलअप कर दिया है तो फॉर्म फिलअप की अब जो है डेट चली गई है, ठीक है, तो वहाँ पर कोई करेक्शन का ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो चलिए हमने ये प्रिंसिपल भी पढ़ लिया, प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन, ठीक। चलिए फ्रेंड्स अगला प्रिंसिपल पढ़ते हैं हम लोग, प्रिंसिपल ऑफ कॉजा प्रॉक्सिमा। ये प्रिंसिपल ऑफ कॉजा प्रॉक्सिमा बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये असिस्टेंट को प्रमोशन मिलते जाते हैं तो आगे जाके एओ बन जाते हैं। जैसे बैंक में क्लर्क होता है वो आगे चल के काम करता रहता है तो पीओ तक पहुंचता, मतलब असिस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट जो है मैनेजर बन जाता है। वैसे इन द सिमिलर वे यहाँ पर असिस्टेंट काम करता रहता है और वहाँ पर काम करता रहता है। हाँ, और बिल्कुल UIIC AO और UIIC असिस्टेंट में सबसे अच्छी बात यह है आपका केवल एक पेपर है, you will have to give just one exam. UIIC AO और UIIC असिस्टेंट में आपको केवल एक पेपर देना है। UIIC असिस्टेंट में कोई इंटरव्यू नहीं है, तो आपने पेपर दिया छः तारीख को, अच्छा स्कोर किया, सीधे नौकरी, कोई टेंशन नहीं, बस वही लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा, आप जिस एरिया से अप्लाई करोगे, दैट्स इट। और UIIC AO की अगर मैं बात करूँ तो UIIC AO आप दीजिए, उसके बाद इंटरव्यू दीजिए, सीधे नौकरी, कोई प्रीलिम्स मेंस का झंझट नहीं है, वो टी ट्वेंटी मैच की तरह है, ठीक। हाँ, NICL AO में आपको प्रीलिम्स मेंस देखने को मिलेगा और NIACL जो असिस्टेंट आ रहा है उसमें भी आपको प्रीलिम्स मेंस जो है जहाँ तक है देखने को मिलेगा। तो फुल नोटिफिकेशन एक बार आ जाए पता चल जाएगा, बट वैसे जहाँ तक है आपको प्रीलिम्स मेंस देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट सेवंथ प्रिंसिपल हम लोग देखते हैं, principle of causa proxima. Principle of causa proxima क्या होता है, let's talk about this one. एक एग्जांपल देखिएगा बहुत अच्छे से, you will get the clarity. जो असिस्टेंट का लेवल है वो क्लर्कल लेवल के बराबर होता है और जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर एओ का जो लेवल है वो पीओ के लेवल के बराबर होता है, ठीक है। एओ का लेवल पीओ के लेवल के बराबर, ऑलमोस्ट एसबीआई पीओ आईबीपीएस पीओ के बराबर का लेवल होता है जो एओ का होता है। असिस्टेंट की अगर मैं बात करूं तो आप एसबीआई क्लर्क, आईबीपीएस क्लर्क के बराबर का लेवल आप देख सकते हैं। एलआईसी एओ, यस सुमित, आगे चल के आपको LIC AO, LIC double AO, इसके अलावा एलआईसी असिस्टेंट की भी एक्सपेक्टेशन है आगे, तो आने वाले टाइम में वो भी हमें देखने को मिलेगा।
Any upcoming insurance exams apart. देखिए insurance के अलावा अगर हम बात करें तो आगे चल के आपको आरबीआई असिस्टेंट मोस्ट प्रॉब्ली देखने को मिल सकता है एक दो महीने के अंदर नोटिफिकेशन। ये सब एक्सपेक्टेड है, ऐसा नहीं है कि कंफर्म है। I am talking if I am talking about the expectation. तो एक आरबीआई असिस्टेंट का देखने को मिल सकता है। उसके अलावा रेगुलेटरी के एग्जाम्स आगे चल के आपको एक दो महीने के अंदर आरबीआई ग्रेड भी है, उसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तो ये आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग बात करते हैं friends principle of causa proxima. ये बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। With the help of example will will try to discuss this one. देखिए हमने क्या कर रखा भाई, हमने अपने शिप का insurance करा रखा है। और insurance किस बात का हो रखा है कि यार अगर किसी वजह से अपनी शिप का नुकसान होता है, शिप समंदर में डूबता है, तो हमें उसका पैसा मिलेगा। ये अपना शिप का कार्गो insurance बेसिकली अगर हम कहें मरीन insurance अपने ने करा रखा, कॉम्प्रिहेंसिव मरीन insurance है अपने पास। टाइप्स ऑफ insurance मैं आपको आगे कराऊंगा, बट अभी सिंपली ऐसे समझिए, अपने पास एक मरीन insurance है। क्या है insurance भाई, शिप अगर डूबा तो हमें उसका पैसा मिलेगा। लेकिन जब हम पता है क्लेम करने पहुंचे, क्लेम लेने पहुंचे insurance कंपनी के पास, तो insurance कंपनी क्या बहाना मारी पता है? insurance कंपनी कह रही सर देखिए आपके शिप के अंदर एक बढ़िया मोटा सा चूहा था जो इंडियन रेलवेज के पास मिलता है, उस तरीके का मोटा वाला चूहा, और उस चूहे ने आपके जो शिप के अंदर जो पाइप थी उसमें थोड़ा सा जंग वगैरह लगा हुआ था, उस शिप के पाइप को उसने काटा, उस पाइप से उसमें पानी भरा और उस पानी भरने की वजह से वो आपका शिप डूब गया। तो असल में आपके शिप जो है डूबी तो है, लेकिन इस चूहे की वजह से डूबी है, and we are not going to pay you insurance coverage. हम आपको सर insurance कवरेज नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि चूहा ने यह नुकसान पहुंचाया। अब यहां पर यह insurance का प्रिंसिपल बहुत काम आता है। क्या है? Principle of causa proxima. Principle of causa proxima ये कहता है कि सर प्रिंसिपल जो है insurance का वो पास के कारण के लिए बीमा का कवरेज देता है, ना कि दूर के कारण के लिए। अब पास का कारण क्या है? अपने ने insurance किस लिए ले रखा है कि सर शिप डूबेगा, जहाज डूबा तो अपने को insurance कवरेज मिलेगा। अब उसको चूहे ने काटा या पाइप के अंदर जंग लगा था या क्या लगा था, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, ये सब दूर के कारण है। तो insurance कंपनी को नियरेस्ट कॉज के लिए, पास के कारण के लिए क्लेम का पैसा देना है। एंड बिकॉज ऑफ ये हमारी शिप पूरी की पूरी डूब गई है, ये सबसे पास का कारण है, ये सबसे नियरेस्ट कॉज है, सबसे निकटतम कारण है, and that's why will get the insurance coverage. इसीलिए हमें insurance का कवरेज insurance कंपनी को देना पड़ेगा। तो insurance कंपनी की जो लायबिलिटी बनती है that is for the nearest cause. चूहे ने क्या नुकसान पहुंचाया उसके लिए insurance कंपनी जिम्मेदार नहीं होगी और इसके लिए insurance कंपनी हमें पैसा देने से मना भी नहीं कर सकती। तो इसीलिए ये प्रिंसिपल बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए एक बार पढ़ते हैं, देखते हैं इसको। तो insurance ऑफ ये क्या कहता है, प्रिंसिपल ऑफ कॉजा प्रॉक्सिमा, मतलब निकटतम कारण का सिद्धांत। ये क्या कहता है? कॉजा प्रॉक्सिमा के सिद्धांत के अनुसार जब कोई नुकसान एक से कई सारे अधिक कारणों से होता है तो बीमाकर्ता जो insurance कंपनी है उसकी देनदारी तय करने के लिए सबसे निकटतम, ये जो सबसे नियरेस्ट रीजन है उसको ध्यान में रखा जाना चाहिए।
बीमाकर्ता द्वारा निकटतम कारण की बीमा किया जाता है और किया जाना चाहिए, तभी बीमाकर्ता की देनदारी सामने आती है और पॉलिसी धारक को भुगतान किया जाएगा। बीमाकर्ता सबसे दूर के कारण के लिए उत्तरदायित्व नहीं होती है, मतलब फार के रीजन को वो कवरेज नहीं करती और फार के रीजन के कारण वो हमें डिनाई नहीं कर सकती। सबसे नियरेस्ट रीजन के लिए हमें पैसा मिलेगा। ठीक है, चलिए अभी मैं स्वरूप आपके कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। पहले बाकी लोग कमेंट सेक्शन बताइए, ये चीज़ समझ में आ गई सभी को। सर मेरे टेंथ में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कम्युनिकेशन, हाँ भर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, भर सकते हो स्वरूप, कोई दिक्कत नहीं। हाँ यस सुमित, आ, कुछ स्पेशलाइज्ड डेजिग्नेशन की पोस्ट की आती है, आईटी ऑफिसर है, लॉ ऑफिसर है, मेडिकल ऑफिसर है, तो ये ऐसी भी वैकेंसीज आती है। तो जर्नलिस्ट के अलावा कुछ स्पेशलाइजेशन के लिए भी वैकेंसीज आई थी NICL AO के अंदर। ठीक है, तो अगर आप स्पेसिफिक पर्टिकुलर किसी डिग्री से हैं जुड़े हुए। फार का रीजन, दूर का कारण का मतलब क्या हुआ, जैसे ये चूहा, इस चूहे ने पाइप को नुकसान पहुंचाया था, इस चूहे ने क्या किया था भाई, पाइप को नुकसान पहुंचाया था, तो ये दूर का कारण था। पास का कारण क्या, what is the nearest cause, nearest cause ये है अपना शिप डूब गया। तो insurance कंपनी ने हमें बीमा किस लिए किया है, insurance किस लिए किया है, ताकि हमारा अगर शिप डूबता है तो हमें उसका कवरेज मिले। ठीक, दूर का कारण है कि भाई चूहे ने पाइप को काटा था या इस पाइप में जंग लगा था, इसके नुकसान का हम पैसा नहीं मांगेंगे और वो बिल्कुल हमें मना नहीं कर सकती। ठीक, तो इस तरीके से अगर हम देखें तो हमने ये insurance के सारे के सारे प्रिंसिपल्स जो है हमने कवर अप कर लिए हैं। ठीक है, एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज कराता हूं, फिर हम लोग कुछ insurance की टर्मिनोलॉजीज की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने देखा प्रिंसिपल ऑफ insurance के अंदर हमने देखा principle of utmost good faith. क्या है principle of utmost good faith? यह है भरोसे का सिद्धांत। मतलब हम insurance कंपनीज को सारी इन्फॉर्मेशन, सारी बातें सही ढंग से बताएंगे, in the similar way insurance company हमें सही बातें, सारी बातें ढंग से बताएंगी। पहला प्रिंसिपल पढ़ा। दूसरा प्रिंसिपल पढ़ा प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। ये बीमा योग्य हित का सिद्धांत था। इसमें हमने कहा कि हम उन्हीं चीज़ों का insurance करा सकते हैं जिनमें हमारा हित छुपा हो, जिसमें हमारा डायरेक्टली इनडायरेक्टली हित छुपा हो, उन्हीं का हम बीमा करा सकते हैं, उन्हीं चीज़ों का क्या होगा, insurance होगा। तीसरा हमने पढ़ा principle of indemnity. Principle of indemnity क्या होता है कि insurance is basically to compensate the loss. Insurance केवल क्षतिपूर्ति के लिए होता है, केवल नुकसान को कंपनसेट करने के लिए होता है, प्रॉफिटेबिलिटी के लिए नहीं होता। अगर हम एक से अधिक कंपनियों से बीमा ले लेंगे तो सभी कंपनियां मिलकर हमारे लॉस को कंपनसेट करेंगी, लेकिन वो कंपनसेशन उतना ही होगा जितना हमारा टोटल लॉस है। प्रिंसिपल ऑफ सब्रोगेशन क्या कहता है, ओनरशिप ट्रांसफर का ये नियम है। अगर insurance कंपनी हमें कंपनसेशन दे देती किसी चीज का पूरा, तो जो एसेट है जिसका डैमेज हुआ है उस पर पूरा मालिकाना हक, उस पर पूरी ओनरशिप insurance कंपनी की हो जाएगी।
उसके बाद हमने पढ़ा principle of loss minimisation. Loss minimisation के अंदर क्या हमने पढ़ा, प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन ने हमने ये पढ़ा कि अगर कहीं कोई भाई नुकसान होता है, कोई घटना घटित होती है, so we should try to minimise the loss. हमें नुकसान को कम करने की कोशिश करनी चाहिए जितना हमारे कंट्रोल में है, बहुत ज़बरदस्ती नहीं, बट जितना कंट्रोल में हो सके उतना नुकसान आप कम करिए। तो नुकसान कम करने के लिए यहाँ पर हमें क्या करना है, एफर्ट करना है, पूरा हमें प्रयास जो है वो करना है, ठीक है। उसके बाद हमने पढ़ा principle of causa proxima. Principle of causa proxima क्या कहता है, ये कहता है कि हमें नियरेस्ट कॉज के लिए insurance कंपनी पैसा देती है और उसी के लिए वो कंपनसेट करेगी, दूर के कारणों के लिए बीमा कंपनी जिम्मेदार नहीं होती। तो चलिए जो हमने सारे पॉइंट्स पढ़े एक बार इमेज के फॉर्म में आपको दिखा देता हूँ, तो ये इमेज अपने दिलो दिमाग में बैठा के रखिएगा, तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से ध्यान आएंगी। फिर हम लोग टर्मिनोलॉजी चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला मैंने आपको पढ़ाया principle of utmost good faith. Principle of utmost good faith में मैंने आपको सुनीता और मुकेश को दिखाया कि सारी बातें बीमा कंपनी को सही ढंग से सारी बातें बतानी है, और अगर हम सारी बातें अपनी सही ढंग से बता के चलेंगे तो वहां पर आगे चल के हमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो principle of utmost good faith पढ़ा। दूसरा हमने पढ़ा प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट। आप अपनी कार का बीमा करा सकते हैं, दूसरे की कार का बीमा नहीं, मतलब अपने से रिलेटेड चीज़ों का insurance कराएंगे, प्रिंसिपल ऑफ इंश्योरेबल इंटरेस्ट है जिनमें आपका हित छुपा हुआ है। उसके बाद हमने डिस्कस किया नेक्स्ट वन, उसके बाद हमने पढ़ा principle of indemnity. Principle of indemnity क्या है, insurance लॉस को कंपनसेट करने के लिए है, ना कि प्रॉफिट कमाने के लिए। तो आप केवल अपने लॉस को कवर अप करने की कोशिश करिए, ना कि प्रॉफिटेबिलिटी के लिए, ठीक। प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन में क्या है, अगर हमने कई सारे insurance कंपनियों से बीमा ले रखा है तो सभी बीमा कंपनियां मिलकर लॉस कंपनसेट करेंगी, टोटल कंपनसेशन हमें मिलेगा। ध्यान रखिए तो आपको आराम से याद रहेगा, एक बार फोकस करके पढ़ लेंगे। Principle of subrogation. Principle of subrogation क्या है, अगर किसी एसेट का नुकसान होता है और बीमा कंपनी अगर हमें, हमें उसका पूरा पैसा दे देती, कंपनसेट कर देती है, तो उस पर ओनरशिप, मालिकाना हक किसका चला जाता है, insurance कंपनी, उस पर ओनरशिप का राइट उसको मिल जाएगा। उसके बाद हमने पढ़ा प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन। ऐसे अगर किसी कोई घटना घटती है तो हमें नुकसान को कम से कम करने का प्रयास करना चाहिए, ना कि नुकसान को बढ़ाने का। ये प्रिंसिपल ऑफ लॉस मिनिमाइजेशन करता है। उसके बाद हमने पढ़ा friends principle of causa proxima. पास के निकटतम कारणों की वजह से insurance बीमा कंपनी हमें insurance कवरेज देती है, ना कि दूर के कारणों की वजह से। इत, इतनी बातें अगर हमें अच्छे से क्लियर है कमेंट सेक्शन में बताइए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, फिर टर्मिनोलॉजी हम स्टार्ट करते हैं। बताइए इतना क्लियर है सभी को? और एक बार NIACL का पूरा नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए स्वरूप, तो so will get the clear cut clarity, है ना। N I A C, uh, N I A C L जो असिस्टेंट का भी पूरा शॉर्ट नोटिफिकेशन या डिटेल नोटिफिकेशन या एक बार वो आ जाएगा, so will get the clarity.
चलिए अगला हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स, insurance टर्मिनोलॉजीज को हम लोग डिस्कस करते हैं। insurance टर्मिनोलॉजी भी बहुत इंटरेस्टिंग है और अक्सर इससे क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। And because we are going to work in the insurance sector, तो insurance टर्मिनोलॉजी हमें पता होनी चाहिए, क्योंकि जब हम एओ का पेपर देंगे और इंटरव्यू देने पहुंचेंगे तो insurance के टर्म्स हमसे काफ़ी पूछे जाते हैं। और यार देखते हैं ना, हर चीज़ केवल और केवल एग्जाम में पूछी जाए वो तो ज़रूरी नहीं है, लेकिन लाइफ में, ज़िंदगी में भी कुछ बातें बहुत काम आती हैं। ये जो insurance की बेसिक टर्मिनोलॉजीज आप भविष्य में, या तो आपने insurance ले रखा होगा, नहीं तो भविष्य में आप insurance जरूर लेंगे, है ना। insurance के बिना तो कोई व्यक्ति रहता ही नहीं, तो insurance आप भविष्य में जरूर लेंगे। तो ये सारी टर्मिनोलॉजीज भविष्य में भी काम आने वाली हैं। तो इनको ऐसे दिलो दिमाग में बैठाइए कि एग्जाम में तो काम आए ही, साथ ही साथ आपके रियल लाइफ में भी काम आए और आपको वहाँ पर भी हेल्प करें, ताकि बीमा कंपनी या एजेंट हमारा हमें चूना ना लगा सके, हमें <laughs> नुकसान ना बना सके, नुकसान ना पहुँचा सके, हमें बेवकूफ़ ना बना सके, ठीक है। चलिए तो सबसे पहला टर्म स्टार्ट करते हैं हम लोग, पॉलिसी होल्डर समझते हैं क्या होता है। मैं आपको स्टोरी के फॉर्म में ये चीज़ें बताता हूँ, देख लीजिए एक बार अच्छे से समझ लेते हैं। I think ये मूवी सभी लोगों ने देखी होगी और आई थिंक इसका नया पार्ट भी, नया जो है पार्ट भी आने वाले टाइम में हमें देखने को मिलेगा, ठीक। अब यहाँ पर तीन कैरेक्टर्स हैं, ये अपना राजू है, ये श्याम है और ये अपना बाबू भाई है, ठीक। और ये दोनों लोगों आपको पता है काफ़ी खुरापाती रहते हैं, जिसमें ये सबसे शैतान रहता है, ठीक। अब यहाँ पर राजू भाई ने क्या किया है, बाबू राव का बीमा करा लिया है। इसके साथ मिलकर बाबू राव का इन दोनों लोगों ने क्या करा लिया, insurance करा लिया। और बाबू राव का इसने insurance कराया कि बाबू राव अगर निपटता है तो एक करोड़ रुपए मिलेंगे। बाबू राव का insurance कवरेज कराया कितने का, एक करोड़ रुपए का, कि अगर बाबू राव निपट गया तो इन लोगों को एक करोड़ रुपए मिलने वाले हैं। और इसका पैसा भरना है दस हज़ार रुपये महीने, दस हज़ार रुपये महीने इसका कुछ पैसा वगैरह भरना है, ठीक। तो इसको हम देखते हैं। तो ये यहाँ पर अगर हम देखें तो दस हज़ार रुपये का यहाँ पर क्या है, कंपनसेशन अमाउंट है। दस हज़ार रुपये का हर्जाना, दस हज़ार रुपये ये भरता है, एक करोड़ रुपये का कवरेज मिलता है। तो सबसे पहले पॉइंट पर हम बात करते हैं, what is policy holder. Policy holder हम समझते हैं क्या है, ठीक है। पॉलिसी होल्डर हम समझने की कोशिश करते हैं, पॉलिसी होल्डर क्या होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, पॉलिसी होल्डर कौन होता है, जो व्यक्ति पॉलिसी का पैसा भरता है उसको हम पॉलिसी होल्डर कहते हैं। बहुत ध्यान से टर्मिनोलॉजी समझिए, सारी टर्मिनोलॉजीज आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। अगर देव आपने ऑलरेडी कहीं कवर कर रखा है, so you can revise this one. तो ये बंदा क्या है, पैसा भर रहा है पॉलिसी का, तो इसको हम कहते हैं पॉलिसी होल्डर। तो पॉलिसी होल्डर कौन होता है, जो पॉलिसी का पैसा भरता है, ठीक। अब यहां पर दूसरा टर्म आता है लाइफ एश्योर्ड। लाइफ एश्योर्ड का मतलब क्या होता है, वो व्यक्ति जिसके ना रहने पर पैसा मिलने वाला है। तो राजू को किसके ना रहने पर पैसा मिलने वाला है, ये बाबू राव के ना रहने पर राजू को पैसा मिलने वाला है। तो लाइफ एश्योर्ड कौन हुआ, लाइफ एश्योर्ड ये हुआ बाबू राव। समझ में आ रहा है कि नहीं, कंफ्यूज मत होइए। देखिए जो पैसा भरता है उसको हम पॉलिसी होल्डर कहते हैं, उसको कहते हैं बीमा धारक, और जिसका हम बीमा कराते हैं उसको हम लाइफ एश्योर्ड कहते हैं। ठीक, अब यहां पर एक पॉइंट ये समझिएगा कि अगर मान लेते हैं मैं खुद ही अपना बीमा लूं और अपना ही बीमा कराऊं कि मेरे ना रहने पर घर वालों को पैसे मिल जाएं, तो मैं ही लाइफ एश्योर्ड भी होऊंगा और मैं ही लाइफ पॉलिसी होल्डर भी होऊंगा, मैं दोनों होऊंगा। मान लेते हैं हस्बैंड ने अपनी वाइफ का बीमा करा रखा है, तो वाइफ के ना रहने पर पैसा मिलने वाला है, तो वाइफ क्या हो गई, लाइफ एश्योर्ड। पैसा कौन भर रहा है, पैसा हस्बैंड भर रहा है, तो हस्बैंड को हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे उसको पॉलिसी होल्डर। तो आई थिंक पॉलिसी होल्डर और बेसिकली लाइफ एश्योर्ड, ये दोनों बातें आपको अच्छे से समझ में आ गई हैं। ठीक है, ये दोनों बातें आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गई कि लाइफ एश्योर्ड क्या होता है और पॉलिसी होल्डर क्या होता है। क्लियर इतना समझ, समझ में आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। लाइफ एश्योर्ड हमें समझ में आ गया और पॉलिसी होल्डर समझ में आ गया, दोनों में डिफरेंस याद रखिएगा। तो पॉलिसी होल्डर किसको कहते हैं, जो पैसा भरता है, और लाइफ एश्योर्ड कहते हैं जिसका कवरेज होता है। ठीक, क्लियर है ये दोनों टर्म्स, ये दोनों टर्मिनोलॉजी सभी को क्लियर अच्छे समझ में आ गई। हाँ, बाबू राव, गणपत राव, आपटे, ठीक है, चलिए बहुत अच्छा। तो लाइफ एश्योर्ड हमें क्लियर है। अगला हम लोग बात करते हैं next one, sum assured. Sum assured देखिए क्या अमाउंट होता है। बाबू राव के ना रहने पर राजू को कितना पैसा मिलने वाला है, एक करोड़ रुपए मिलने वाला है। बाबू राव के ना रहने पर राजू को कितना पैसा मिलने वाला है, राजू शाम को, so they are going to get one crore rupees. तो उनको जो वन करोड़ रुपए मिलने वाला है उसी को हम सम एश्योर्ड अमाउंट कहते हैं। सम एश्योर्ड अमाउंट टर्मिनोलॉजी क्या होती है कि एक्चुअल में कंपनसेशन होने पर, लॉस होने पर, नुकसान होने पर जो हमें पैसा मिलने वाला होता है उसको हम लोग सम एश्योर्ड अमाउंट कहते हैं। ठीक है, तो इनडायरेक्टली इसको आप पढ़े लिखे आसान भाषा में हम इसको लेमन लैंग्वेज में इसको हम कई बार कवरेज कह देते हैं, और कवरेज को ही हम इनडायरेक्टली कई बार हम सम एश्योर्ड टर्म की तरह ले सकते हैं। तो insurance कंपनी कहती है सर अगर देखिए कुछ नहीं हुआ तो बीस साल बाद इतना टोटल पैसा मिलने वाला, so that is a kind of a sum assured amount. तो कभी भी आप insurance की कोई भी पॉलिसी लेते हैं तो आपको एक सम एश्योर्ड अमाउंट बताया जाता है जिसमें कंपनी बताती है कि टोटल पैसा हमें कितना मिलने वाला है। So that is what sum assured amount. तो हमें सम एश्योर्ड क्लियर है, पॉलिसी होल्डर क्लियर है और लाइफ एश्योर्ड क्लियर है। तीनों टर्म आई थिंक सभी को समझ में आ गए। Let me know in the comment section quickly बताइए, क्लियर है, समझ में आ गया? चलिए दैट्स ग्रेट। तो हमें सम एश्योर्ड भी अच्छे से समझ आ गया कि बेसिकली सम एश्योर्ड क्या होता है। आगे बढ़ते हैं। आगे है फ्रेंड्स हमारे पास next one is nominee. Nominee क्या होता है? नॉमिनी फ्रेंड्स ये वो लीगल पर्सन होता है जो व्यक्ति जिसका insurance हो रखा है, जो लाइफ एश्योर्ड है, उसके ना रहने पर पैसा किसको मिलेगा। तो अपने केस में नॉमिनी कौन है, फटाफट कमेंट सेक्शन में सभी लोग छाप के बताओ कि अपने एग्जाम्पल में नॉमिनी कौन होगा। अपने एग्जाम्पल में नॉमिनी कौन है? नॉमिनी बैंक में भी भरवाया जाता है, insurance में भी भरवाया जाता है, कोई पॉलिसी खुलवाते हैं, कहीं भी खाता खुलवाते हैं, पॉलिसी करवाते हैं, तो उसमें हर जगह नॉमिनी हमें देखने को मिलता है। So who is nominee in our case? हमने जो अभी एग्जाम्पल देखा उसमें नॉमिनी कौन है? बाबू राव है या श्याम है या राजू है? नॉमिनी कौन है?
नॉमिनी कौन कहलाएगा? तो हमारे एग्जाम्पल में नॉमिनी कौन है? हमारे एग्जाम्पल में नॉमिनी जो है वो राजू है, क्योंकि राजू जो है वो पैसे भर रहा है और वो कह रहा है कि इसके निपट जाने पर पैसा मेरे को मिलना चाहिए। तो राजू और श्याम को हम कह सकते हैं वो क्या है, नॉमिनी है। नॉमिनी बेसिकली क्या होता है, वो लीगल पर्सन होता है जिसको कंपनसेशन लॉस का पैसा मिलता है, जिसको एक्चुअल में सम अश्योर्ड अमाउंट मिलता है या जिसके लॉस होने पर पैसा जिसको मिलता है। तो हमारे एग्जाम्पल में कौन था? राजू। राजू एंड श्याम को पैसा मिलेगा। यस एब्सोल्युटली। तो क्लियर है, समझ में आ रहा है? हाँ देखिए थोड़ा सा एग्जाम्पल्स के साथ कनेक्ट करके चीज़ों को पढ़िए, so the things will be very easy for you, चीज़ें आपके लिए बहुत ही आसान रहेंगी। Okay, then I that I use to do. चलिए, तो नॉमिनी हमें समझ में आ गया क्या होता है। अब बात करते हैं प्रीमियम। तो अभी हमने पैसा भरा था दस हज़ार रुपये। भाई कोई भी चीज़ हमें लेनी पड़ती है ना, तो हमें अभी राजू ने जो पॉलिसी लिया था बाबू राव के लिए, उसके लिए दस हज़ार रुपये वो भर रहा था महीने का। So that ten thousand rupees is what, that ten thousand rupees is what is known as a premium. जो दस हज़ार रुपये वो भर रहा है, वो दस हज़ार रुपये असल में क्या है, वो प्रीमियम है। तो प्रीमियम हम क्या टर्मिनोलॉजी प्रीमियम किसके लिए यूज करते हैं? प्रीमियम वो पैसा होता है जो हम एक्स वाई जेड किसी भी टाइप के insurance पॉलिसी के अगेंस्ट हम पैसा जो भरते हैं उसको हम प्रीमियम अमाउंट कहते हैं। ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं, प्रीमियम अमाउंट कहते हैं। That is basically known as a premium, उसको हम प्रीमियम कहते हैं। हाँ, एक करोड़ का अगर कवरेज है तो पूरा एक करोड़ रुपए मिलेगा भाई, जितने का सम अश्योर्ड कंपनी बताएगी, जितना कवरेज बताएगी, जितना सम अश्योर्ड बताएगी, उतना पूरा का पूरा पैसा दिया जाता है। तो प्रीमियम हमें समझ में आता है, प्रीमियम जो पैसा भरते हैं वो प्रीमियम कहलाता है। अब इस सेशन का सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये राइडर क्या होता है, और फ्रेंड्स ये राइडर सबसे ज्यादा एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। इस राइडर को बहुत ध्यान से इसको समझिएगा, this rider is very very important. चलिए, तो इसको देखकर हो सकता है कुछ खाने का मन करे, लंच करने का मन करे। चलिए सिलेक्शन हो जाएगा आप सभी लोगों का, तब मैं आपसे बिल्कुल पार्टी लूंगा। और आप लोग यहाँ ऑफिस में आएंगे इंटरव्यू वगैरह देने या ऐसे मिलने आएंगे तो आपसे मैं ये, ये पार्टी लूंगा और ये सब खाऊंगा, ठीक है। तो चलिए सुनते हैं इसके बारे में क्या ये एग्जाम्पल। जैसे मान लेते हैं ये फ्रेंड्स ये बर्गर है, ये फ्रेंच फ्राइज है, आलू वाली जो है कुछ ऐसे ही है, तो फ्रेंच फ्राइज को हम कह देते हैं, और ये हमारे पास कोल्ड ड्रिंक है। ये तीन ऑप्शंस हमारे पास हैं। तो जब मैकडोनल्ड में हम गए, मैकडी के अंदर गए, तो मैकडी वाले ने कहा कि सर देखिए बर्गर जो है, बर्गर अगर आप खाते हैं सर देखिए तो बर्गर जो है आपका, बर्गर अगर लेंगे आप तो बर्गर तो देखिए सर तीन सौ रुपये का, ये बर्गर है कितने का, तीन सौ रुपये का ये बर्गर। और साथ ही साथ अगर आप कोल्ड ड्रिंक लेते हैं तो कोल्ड ड्रिंक देखिए सर दो सौ रुपये की है, कोल्ड ड्रिंक जो है दो सौ रुपये की कोल्ड ड्रिंक। और अगर आप ये फ्रेंच फ्राइज़ भी खाते हैं तो सर उसके लिए आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। तो इसका प्राइस है सौ रुपये, ये है तीन सौ रुपये का और ये है वैसे दो सौ रुपये, ठीक है, ये इनके प्राइस है, ठीक। मतलब मैं जाके केवल बर्गर, पहले बर्गर जाके खा रहा हूँ और बर्गर खाने के बाद बर्गर खाने के बाद जो है मैं थोड़ी देर बाद मैं कोल्ड ड्रिंक मंगा लेता हूँ या फ्रेंच फ्राइज खा रहा हूँ। तो इस तरीके से मेरा टोटल बिल बना तीन सौ, पाँच सौ, एक छः सौ रुपये का, ठीक है, तीन दो पाँच एक छः सौ, छः सौ रुपये का अपना बिल बना अपना टोटल। अगर हम बर्गर खा रहे हैं, थोड़ी देर बाद याद आया फ्रेंच फ्राइज भी चलो यार खा लेते हैं, थोड़ी देर बाद लगा यार चलो कोल्ड ड्रिंक भी पी लेते हैं, तो अपने लग गए कितने, छः सौ रुपये, ठीक। तो एक तो ये तरीका है, ये पहला केस है। एक दूसरा और एग्जाम्पल क्या है, दूसरा एक और तरीका हो सकता है कि जब हम मैकडी में घुसे और काउंटर पर पहुंचे बर्गर खाने के लिए, बर्गर तो अपना तीन सौ रुपए का है, उसी समय मैकडोनल्ड वाला हमें एक ऑफर बता रहा है। मैकडोनल्ड वाला हमें ये बता रहा है कि सर देखिए आप एक काम करिए, आप कोल्ड ड्रिंक भी साथ में अभी लीजिए, तो कोल्ड ड्रिंक पर हम आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ, मतलब दो सौ रुपये वाली कोल्ड ड्रिंक हम आपको सौ रुपये में देंगे। साथ ही साथ अगर आप फ्रेंच फ्राइज भी ले लेते हैं सर, आपको इस पर भी फिफ्टी परसेंट ऑफ और ये भी आपको पचास रुपये में मिल जाएगी। तो मतलब टोटल ये तीनों चीज़ें आपको चार सौ पचास रुपये में मिल जाएंगी अगर आप एक साथ लेते हैं, इन सभी चीज़ों को एक साथ लेते हैं। तो आप बताइए मेरे को किस ऑफर के साथ आप जाना चाहेंगे, ऑफर नंबर वन के साथ जाना चाहेंगे, ऑफर नंबर टू के साथ जाना चाहेंगे? तो बताइए कौन सा ऑफर आप एक्सेप्ट करेंगे अगर आपकी तीनों की खाने की इच्छा है, तीनों चीज़ें खाने की इच्छा है, तो किसके साथ जाएंगे, ऑफर नंबर वन या ऑफर नंबर टू के साथ? अच्छा अच्छा, करेला लोगे? अरे नहीं यार, अभी अभी ऐसा कोई इशू नहीं, ऐसा कोई हेल्थ इशू नहीं, सो अभी खा सकते हैं, अभी खा सकते हैं यार, अभी खिला, अभी खिलाना सिलेक्शन के बाद खा सकते हैं, बाकी आगे दस बीस साल के आगे का तो नहीं पता, बट अभी फिलहाल खा सकते हैं, ठीक। चलिए, तो यहाँ पर सभी लोग, I think सभी लोग भाई कौन सा ऑफर एक्सेप्ट करेंगे, everyone will go with the offer number second अगर हमें सारी चीज़ें खानी है, ठीक। इतनी बात समझ में आ गई। इसका मतलब क्या हुआ, अब थोड़ा सा इसमें हम insurance का फ्लेवर मिलाते हैं, अब थोड़ा सा हम इसमें insurance ऐड करते हैं। I think आप सभी लोग एग्री होंगे कि सर हम सेकंड प्लान के साथ जाएंगे, सेकंड प्लान मस्त है, इसके साथ हम जाएंगे और इसमें हम फायदा उठाएंगे। Will go, we all try to go with the second number plan, इस प्लान के साथ हम सभी लोग जाने की इच्छा रखेंगे, ठीक। अब यहां पर देखिए, अब इसी को थोड़ा सा अब मैकडी के फ्लेवर से बाहर निकलिए, थोड़ा सा इसको insurance की तरह सोचते हैं। देखिए, जब मैं मेन insurance पॉलिसी ले रहा हूं, मान लेते हैं मैं टर्म insurance पॉलिसी ले रहा हूं, कोई भी बंदा टर्म insurance पॉलिसी ले रहा है, तीन सौ रुपये पॉलिसी का प्रीमियम है, जिसमें यह हुआ कि सर अगर कुछ हो गया नहीं रहे तो घर वालों को मान लेते तीन सौ, मान लेते घर वालों को एक लाख रुपए मिल जाएंगे। लेकिन उसी समय insurance कंपनी ने हमें एक लालच दिया, insurance कंपनी ने हमें कहा कि सर आप एक काम करिए, सर आप बस सौ रुपये और दीजिए ना, तो हम आपको एक और बढ़िया उसमें प्लान ऐड कर देंगे। क्या प्लान ऐड करेंगे सर, अगर मान लेते हैं मृत्यु नहीं हुई, केवल दुर्घटना में अगर विकलांगता हुई, हाथ पैर टूट गए, हाथ पैर नहीं जुड़े या विकलांगता हो गई, तब भी सर हम आपको एक लाख का कवर देंगे। सर आप इसको भी ले लीजिए, वैसे तो ये प्लान मिलता है दो सौ रुपये का, लेकिन सर हम आपको सौ रुपये का भी दे देंगे। ये एक्स्ट्रा बेनिफिट वाला एक और प्लान। साथ ही साथ एक और काम करते हैं सर, आप सर बस पचास रुपये और दीजिए, तो आपको हम अगर कोई दिक्कत हो जाती, कोई विकलांगता हो जाती है, तो आगे का सारा प्रीमियम हम क्या करेंगे, वेव ऑफ कर देंगे, सारा प्रीमियम आगे का माफ कर देंगे। तो सर आप बस पचास रुपये और दीजिए, आगे का हम सारा प्रीमियम क्या करेंगे, माफ कर देंगे अगर कोई दिक्कत हुई। और ये सारा प्लान आपको मिल जाएगा बस चार सौ पचास रुपये में। इसका मतलब क्या हो रहा है, insurance कंपनी हमें मेन insurance प्लान के साथ कुछ एडिशनल बेनिफिट बहुत ही थोड़े से प्रीमियम में हमें दे देती है, जिससे हमारा ओवरऑल पॉलिसी का कवरेज बढ़ जाता है और हमें ज़्यादा बेनिफिट्स मिल जाते हैं। तो जितनी आप एक्स्ट्रा चीज़ें ऐड कर रहे हैं थोड़े से एक्स्ट्रा प्रीमियम के साथ, वो सारी एक्स्ट्रा चीज़ें कहलाती है राइडर्स। जैसे फॉर एग्जांपल ये आपका बर्गर है, ये आपकी मेन insurance पॉलिसी है, उसमें आपने कुछ एक्स्ट्रा पॉलिसी के बेनिफिट्स ऐड कर दिए, तो ये जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं ये राइडर्स हैं और ये ओवरऑल आपकी पॉलिसी का कवरेज बढ़ गया। जैसे आपका मील यहाँ पर पूरा बन के तैयार हो गया, आपके लिए एक मील तैयार हो गई। तो ये लेकिन हम कब हम कर सकते हैं, जैसे बर्गर खाते खाते मैं सोचूं कि चलो यार कोल्ड ड्रिंक लाते हैं, ऑफर मिल जाइए, तो नहीं मिलेगा। हम जब बिल्कुल मैकडोनल्ड के अंदर घुसे हैं और उसी समय अगर तीनों चीजें एक साथ लेते हैं तभी ये बेनिफिट मिलेगा, नहीं तो फिर अगली बार आइए तब मिलेगा। इसी तरीके से जो राइडर्स का बेनिफिट है वो हमें तब मिलता है जब हम या तो बिल्कुल नई पॉलिसी खरीद रहे होते हैं। मैंने बिल्कुल नई पॉलिसी खरीदी तब मैं ये काम कर सकता हूँ, कुछ चीज़ें ऐड कर सकता हूँ। या फिर जब पॉलिसी का रिन्यूअल होता है, मतलब हर साल प्रीमियम हमें भरना पड़ता है, तो जब आप पॉलिसी को रिन्यू करा रहे हो तो उस समय आप राइडर्स ऐड कर सकते हैं। और राइडर्स को ऐड करने से फ़ायदा क्या होता है, ओवरऑल हमारा पॉलिसी का कवरेज, पॉलिसी का बेनिफिट वो बढ़ जाता है और हमारी पॉलिसी में ज़्यादा बेनिफिट हमें मिलता है, भाई ज़्यादा फायदा हमें मिलता है। ये एक अच्छा एडवांटेज हमें देखने को मिलता है। मैं आपको दिखाता हूँ कुछ राइडर्स, देखिए यहाँ पर आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए क्या राइडर्स क्या होते हैं, राइडर्स कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स होते हैं जो हमारी मेन पॉलिसी के साथ हमें प्रोवाइड करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक राइडर का नाम सुनिए, एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट कवर। अगर मान लेते हैं हमने कोई कवरेज ऐसा ले रखा है, हेल्थ insurance ऐसा कुछ ले रखा है, तो उसमें एक मिल गया एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट कवर कि एक्सीडेंट के केस में अगर मृत्यु हो गई तब भी घर वालों को बढ़िया मोटा पैसा मिल जाएगा। इसी तरीके से accidental total and permanent disability benefit rider, जिसमें क्या होगा, अगर एक्सीडेंट हुआ, मृत्यु नहीं भी हुई, केवल विकलांगता हुई, देन इन दैट केस हमें फिर भी जो है टोटल कवरेज वहां पर मिल पाएगा। ऐसी क्रिटिकल इलनेस कवर, कोई हम हेल्थ insurance ले रहे हैं उसमें हमने राइडर ऐड कर लिया क्रिटिकल इलनेस का कवर, मतलब गंभीर बीमारियां, कैंसर जैसी बीमारियां हैं, हार्ट से रिलेटेड डिजीज हैं, ऐसी गंभीर बीमारियां होती तो उनको भी हम कवर करेंगे और ज़्यादा कवरेज के साथ। हॉस्पिटल कैश, नॉर्मली हम कोई हेल्थ insurance लेते हैं तो हमारा कैशलेस ट्रीटमेंट होता है, तो जो इलाज का खर्चा होता है वही कंपनी कवर अप करती है, लेकिन आपको हॉस्पिटल के अंदर हमें जूस मंगवाना है या कुछ खाने पीने का खर्चा है वो हमें अपनी जेब से भरना पड़ता है। तो आप एक हॉस्पिटल कैश राइडर हम ऐड कर सकते हैं, जिसमें क्या होगा, अगर इन केस हमें हॉस्पिटलाइज होना पड़ा तो हमें पर डे कंपनी हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार जैसा भी आप डिसाइड करेंगे वो पैसा आपको कंपनी डेली कैश में देगी और उस कैश का आपका जो मन करे वो करिए।
इसी तरीके से आता है waiver of the premium. Now what is waiver of the premium? Waiver of the premium में क्या होता है कि अगर इनकेस कोई डिसेबिलिटी हो गई, कोई विकलांगता हो गई, तो आगे का पूरा जो 10 साल का प्रीमियम है, मान लेते हैं 10 साल की पॉलिसी है, 2 साल ही पैसा भरा, आगे का जो जितना बचा हुआ समय है उसमें आपको कोई पैसा नहीं देना, फिर भी आपकी पॉलिसी के सारे फायदे आपको मिलेंगे। So that is known as a waiver of the premium. आपका आगे का प्रीमियम भी माफ हो जाएगा। सो ये होता है फायदा राइडर का। और मैं आपको एक और चीज बताऊं कि जब एजेंट वगैरह पॉलिसी बेचते हैं ना, तो एजेंट्स हमें राइडर के बारे में नहीं बताते। क्यों? क्योंकि वो राइडर तो अलग से बेचते हैं, क्योंकि उनको अलग से राइडर पे मोटा कमीशन मिलता है। अगर वो पॉलिसी के साथ ही बेच देंगे तो उनका कवरेज कम हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूं, अगर वो आपको अलग अलग बेचेंगे तो छः सौ रुपये का माल बिकेगा उनका, एक साथ बेच देंगे तो साढ़े चार सौ का माल बिकेगा। तो वो क्या करते हैं, वो आपको ज़्यादातर राइडर्स के बारे में बताते ही नहीं, और ज़्यादातर हमें राइडर्स के बारे में पता ही नहीं रहता, बस हम केवल मेन पॉलिसी खरीद लेते हैं, दैट्स इट। लेकिन आज के की डेट में ऑनलाइन के ज़माने में lot of riders options are available, जैसे पॉलिसी बाजार डॉट कॉम है, ऐसे बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन पर आप अच्छे से प्लान को देखकर उनके अंदर राइडर्स ऐड करके कितना प्रीमियम क्या बनेगा सब कुछ आराम से चेक कर सकते हैं। और जो एजेंट का मोटा कमीशन वहाँ बनता है वो ऑनलाइन वो भी कम रहता है, तो उसका भी हमें एक बड़ा फायदा देखने को मिलता है। So that is the advantage. लेकिन भाई ये हम काम कब कर सकते हैं? जब पॉलिसी बिल्कुल ले रहे हो उसी समय, या फिर पॉलिसी को रिन्यू करा रहे हो तब। बीच में पॉलिसी के नहीं होगा। मतलब वही बात होगी जैसे बर्गर खा रहे हैं फिर सोचें प्लान ऐड कर लें, तो नहीं, जब आप सर ले रहे हैं उसी समय। बताइए इतनी बात सभी को समझ में आ गई? मैं आपको इसका हिंदी वर्जन भी आई थिंक ऐड किया है। यस बिल्कुल, देखिए बताइए समझ में आ गया सभी को? तो आई थिंक आप सभी लोगों को राइडर समझ में आ गया। What are the riders? Riders are the extra benefits. Rider ये वो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स होते हैं, ये वो फायदे होते हैं जो हमें मेन पॉलिसी के साथ, मेन पॉलिसी के साथ भाई हमें मिलते हैं। हमारी जो मेन पॉलिसी है उसके साथ हम अपनी पॉलिसी का कवरेज बढ़ा सकते हैं। We can increase the benefit of our policy. So along with the main policy what we can do, we can add some extra riders and we can increase the coverage of our whole policy. हमारे होल पॉलिसी का, पूरे ओवरऑल पॉलिसी का कवरेज बेहतरीन तरीके से बढ़ जाता है। और जब कभी भी आप insurance लें तो राइडर्स जरूर ध्यान रखिए, है ना। हमारे फैमिली मेम्बर्स में कई लोग लेते हैं, सो उनको राइडर्स नहीं पता रहता है, नहीं लिया हुआ राइडर। यार मैं घर में पूछता हूँ, मेरे घर में कोई राइडर वगैरह नहीं रहता। हाँ, लेकिन अब मैं अगर पॉलिसीज ले रहा हूँ तो मैंने राइडर्स ले रखे हैं। In the similar way in future आप पॉलिसीज लेंगे तो आप भी राइडर्स ऐड करके रखेंगे, क्योंकि बहुत थोड़ा सा प्रीमियम जाता है लेकिन आपकी ओवरऑल पॉलिसी के बेनिफिट्स बहुत बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो that is a kind of advantage that we are having. ठीक है, आई थिंक राइडर्स आप सभी को क्लियर। राइडर्स अच्छे से याद रखिए, एग्जाम में कई बार पूछा था। इसी को पता है इसी को एक और नाम से जानते हैं, एड ऑन फैसिलिटी कहते हैं, है ना। जैसे जब आप मोटर व्हीकल insurance लेंगे तो उसमें कंपनी आपको कुछ एड ऑन बताती है कि आपका मोटर व्हीकल insurance, गाड़ी का बीमा है वो है, सर आप ये कुछ और चीज़ें ऐड कर लीजिए तो आपकी गाड़ी के कवरेज और बढ़ जाएंगे, तो उसको कई बार एड ऑन भी कह देते हैं। बट insurance के टर्म में जनरली हम राइडर कहते हैं, बट कई बार इसको एक्स्ट्रा एड ऑन फैसिलिटी भी कह देते हैं। जैसे आप पिज़्ज़ा खाने आते हो तो बोलते हैं सर एक्स्ट्रा चीज़ एड ऑन कर दें क्या, या चीज़ बस्ट कर दें, डबल चीज़ बस्ट कर दें, या कुछ भी है एक्स्ट्रा ऐड करना है, तो कई बार एड ऑन भी कह देते हैं। तो लेकिन जनरली जो ना, नाम है इसका वो राइडर है, एड ऑन भी कह सकते हैं, बट राइडर इसका टेक्निकल टर्म है जो insurance के अंदर यूज किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन। तो this is the main term है ना जो हमने अभी डिस्कस किया। आगे हम बात करते हैं, नेक्स्ट वन है फ्रेंड्स हमारे पास free look period. Free look period भी बहुत ही आसान है, एग्जाम्पल के साथ समझिए। जैसे हम फ्लिपकार्ट या अमेजॉन से कोई सामान मंगाते हैं, कोई प्रोडक्ट ऑर्डर करते हैं, तो हमारे पास ये पंद्रह से तीस दिन का अमूमन उसको रिटर्न रिप्लेस करने का ऑप्शन होता है कि आपको प्रोडक्ट नहीं समझ में आया उसको वापस कर दिए, कंपनी उसको रख लेगी और जो पैसा हमारा थोड़े बहुत डिलीवरी चार्जेस काट के हमें दे देगी पूरा। इन द सिमिलर वे हमारे पास insurance की इंडस्ट्री में, insurance की दुनिया में हमारे पास फ्री लुक पीरियड होता है। ना what is free look period in the insurance sector, जिसमें आपने जैसे मान लेते हैं आज मैंने कोई पॉलिसी खरीद ली किसी कंपनी की और चार दिन बाद मेरे को लगता है, दस दिन बाद मेरे को लगता है यार पॉलिसी मेरे को नहीं लेनी चाहिए और मैं इसको नहीं लेना चाहता, तो आप पॉलिसी को वापस कर सकते हैं और insurance कंपनी थोड़े बहुत टैक्स वगैरह जो कटते हैं वो काट करके बाकी सारा का सारा पैसा आपको एज it is वापस कर देगी। इसको ये जो समय है जिसमें आप अपनी पॉलिसी को वापस कर सकते हैं उसी को हम फ्री लुक पीरियड कहते हैं। अमूमन ये पंद्रह से तीस दिन का देखने को मिलता है, अलग insurance कंपनी का अलग अलग वेरी करेगा, बट जनरली ये पंद्रह से तीस दिन का होता है। तो फ्री लुक पीरियड क्या होता है फ्रेंड्स, ये वो टाइम होता है जिसमें आप अपनी पॉलिसी को क्या कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं, वापस कर सकते हैं। इसको वैसे ही याद रखिए जैसे अमेजॉन फ्लिपकार्ट पर रिप्लेस रिटर्न की रिटर्न की पॉलिसी होती है, वैसे insurance की दुनिया में क्या चलता है, फ्री लुक पीरियड। तो पहले इस्तेमाल करिए फिर विश्वास करिए। तो पहले देखिए पॉलिसी समझ में आ रही है तो कंटिन्यू करिए, नहीं है तो मना कर दीजिए, आपको पैसा मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इस फ्री लुक पीरियड के बाद पॉलिसी मना करते हैं तब पैसा भाई तुरंत नहीं मिलने वाला, फिर नहीं मिलेगा, फिर मिलेगा भी तो बहुत आगे जाके वो कुछ कंडीशंस वो हम बाद में बात करेंगे आगे। Please let me know that ये पॉइंट समझ में आ रहा है सभी को, what is free look period. हाँ, क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट्स में भी क्रेडिट कार्ड में बहुत सारे एड ऑन्स होते हैं, यस एब्सोल्युटली। तो what is a free look period? So free look period is a kind of extra benefits, is a kind of extra time that we are having, जिसमें हम अपनी पॉलिसी को क्या कर सकते हैं, रिटर्न कर सकते हैं, भाई वापस कर सकते हैं अगर हमें पॉलिसी नहीं समझ में आ रही या पॉलिसी के बेनिफिट्स हमें नहीं समझ आ रहे, so we can return our policy.
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्री लुक पीरियड हम हमें अच्छे से समझ में आ गया। नेक्स्ट वन बात करते हैं, अगला है फ्रेंड्स ग्रेस पीरियड। ग्रेस मतलब याद करिए क्या होता है, दया। पुराने समय में, पुराने समय में क्या कॉलेज स्कूल के टाइम में ग्रेस नंबर मिलते थे, मान लेते पास नहीं हुए, नंबर कुछ कम चल रहे हैं, चलो कृपा हो गई, ग्रेस नंबर दे दिया और पास हो गए, ठीक। In the similar way what we are having grace period. जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं आज पॉलिसी का प्रीमियम भरने का आखिरी दिन था, आज पॉलिसी का प्रीमियम भरने का आखिरी दिन है, और आज अगर मैं पॉलिसी का पैसा ना भरूं, मतलब प्रीमियम अगर मैं ना भरूं, तो नियमता होना क्या चाहिए, रूल्स के हिसाब से होना क्या चाहिए कि मेरे पॉलिसी के बेनिफिट बंद हो जाने चाहिए अगले दिन से। लेकिन यहाँ पर IRDAI, that is insurance related development authority of India, हम पर बड़ी कृपा करता है। वो कहता है नहीं सर, आपकी पॉलिसी हम तुरंत नहीं बंद करेंगे, हम आपको 15 से 30 दिन का कुछ एक्स्ट्रा टाइम देते हैं जिसमें आपने जो प्रीमियम नहीं भरा है वो प्रीमियम आप भर लीजिए, जो पैसा पॉलिसी का वो भर दीजिए। अगर आप 15 से 30 दिन के अंदर पैसा भर देते हैं तो आपकी पॉलिसी जैसे चल रही है वैसी चलती रहेगी, और इस एक्स्ट्रा टाइम में जिसमें आपने प्रीमियम नहीं भरा हुआ है, इस एक्स्ट्रा टाइम में भी आपकी पॉलिसी के सारे फायदे आपको मिलेंगे। तो ये जो एक्स्ट्रा टाइम होता है that is known as a grace period. So grace period भी अमूमन जनरली 15 से 30 दिन का होता है। इसमें क्या होता है, अगर हमने पॉलिसी का प्रीमियम नहीं भरा है तो प्रीमियम भरने के लिए जो हमें एक्स्ट्रा टाइम मिलता है उसको हम लोग ग्रेस पीरियड कहते हैं। हाँ, मोस्टली 15 दिन का होता है। Yes yes absolutely Premjeet, yes, 15 to 30 days, generally 15 days का हमें देखने को मिलता है। तो क्लियर है what is grace period. Grace period क्या है, we are not able to pay our uh, premium on the times, so there are some extra days, extra time that has been given through the insurance company to pay our premium, and during this particular period the insurance all benefits और all the coverage will continue. और इस जो एक्स्ट्रा टाइम को हम क्या कहेंगे, ग्रेस पीरियड के नाम से जानते हैं। सो ग्रेस पीरियड फ्रेंड्स क्या होता है, ये वो एक्स्ट्रा टाइम होता है जिसमें हमारे पॉलिसी का कवरेज हमारे साथ बना रहता है और हमें कुछ एक्स्ट्रा टाइम यहाँ पर देखने को मिलता है। सो इस टाइम को हम क्या कहते हैं, इसको हम लोग ग्रेस पीरियड के नाम से जानते हैं। So this is known as grace period. I think grace period is clear to everyone. Okay, that's great. So grace period भी हमें समझ में आ गया। तो ग्रेस पीरियड क्या है फ्रेंड्स, ये वो एक्स्ट्रा टाइम है जिसमें हमें पॉलिसी के बेनिफिट्स, पॉलिसी की कवरेज हमें देखने को मिलेंगे। चलिए आगे बात करते हैं friends. Next one is what, next one is surrender value. Let's talk about what is surrender value. Surrender value समझिएगा क्या होता है। हाँ, जैसे स्कूल में वाले ग्रेस नंबर देते थे। चलिए सरेंडर वैल्यू क्या है, let's talk about this one. जैसे मान लेते हैं फ्रेंड्स, मैंने एक पॉलिसी ली, पॉलिसी का फर्स्ट ईयर है, दूसरा साल है, तीसरा है, चौथा है, पांचवा है, ऐसे करके 10 साल की पॉलिसी। जो पॉलिसी का टाइम होता है मैक्सिमम टाइम, उसको मैच्योरिटी पीरियड कहते हैं।
मैच्योरिटी पीरियड हमारा कितना है, that is of ten years, दस साल का क्या है मैच्योरिटी टाइम स्पैन है। अब देखिए फ्रेंड्स, आज जो है यहाँ पर हमने पॉलिसी जो है ली है, ठीक। मैंने पहले साल इसका पैसा भरा, मान लेते बीस हज़ार रुपये इसका प्रीमियम है, twenty thousand rupees is what is premium, बीस हज़ार रुपये इसका प्रीमियम है। पहले साल मैंने प्रीमियम भरा, दूसरे साल मैंने पैसा भरा, तीसरे साल पैसा मैंने भरा, चौथे साल मैं कह रहा हूँ देखो साहब मैं पैसा नहीं भर पाऊंगा, मेरे पास पैसा देने के लिए है ही नहीं, मैं प्रीमियम नहीं भरूंगा सर, मैं पॉलिसी बंद करना चाहता हूँ। मैं insurance कंपनी कह रहा हूँ साहब मैं पॉलिसी बंद करना चाहता हूँ, now I can't continue my policy, मेरे को सर पॉलिसी अब नहीं चाहिए। तो insurance कंपनी से मैं कहूँगा साहब मेरा जो भी पैसा बनना हो साहब आप हमें दे दो। तो insurance कंपनी कहेगी अच्छा साहब वैसे तो आपका बनना था दो लाख रुपए, लेकिन आपको वन पॉइंट एट लाख रुपीस हम आपको दे देते हैं और आप आज से आपकी पॉलिसी बंद। तो जब हम पॉलिसी को मैच्योरिटी टाइम से पहले बंद करते हैं, पॉलिसी का जो समय निर्धारित हुआ है, जो हमने डिसाइड कर रखा है, उस टाइम से जब पहले हम बंद करते हैं तो उस समय जो हमारा पैसा बन रहा होता है उस पैसे को हम लोग कहते हैं surrender value. So what is surrender value? When we are closing our policy, when we are basically surrendering our policy before the maturity time duration, so whatever the amount that we are getting right now after the surrender is known as surrender value. तो पॉलिसी को समय से पहले बंद करने पर जो आपको पॉलिसी के थोड़े बहुत बेनिफिट मिलते हैं, जो थोड़ा बहुत पैसा हमें मिलता है, उसमें पेनल्टी वगैरह कंपनी काटती है, तो पैसा हमें देती है company, that amount is known as a surrender value. उसको हम सरेंडर वैल्यू के नाम से जानते हैं। सो आई आई होप आप सभी को सरेंडर वैल्यू भी समझ में आ रहा होगा। तो सरेंडर वैल्यू क्या होती है? द काइंड ऑफ अमाउंट, वो अमाउंट है जो हम प्री मैच्योरिटी जो है अपने पॉलिसी को बिफोर मैच्योरिटी बंद कर रहे हैं, इसको क्लोज कर रहे हैं। तो ये जो हमें बेनिफिट मिलेगा that is known as basically surrender value. इसको हम लोग किस नाम से जानेंगे? सरेंडर वैल्यू के नाम से जानेंगे। एक बार क्लियर है सभी को? तो एक बार फटाफट सेशन को लाइक और शेयर भी कर दीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए हाँ सर अच्छे से समझ में आ रहा है and we are getting all these points. और कोशिश करिए एक दो बार रिवाइज करिए, सारी चीज़ें दिमाग में बैठ जाएंगी, है ना। Insurance is very easy if you go with the help of the examples. आप एग्जाम्पल्स की मदद से पढ़ेंगे तो चीज़ें बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा एक दो बार रिवाइज कर लीजिएगा, दैट्स इट. आ गया इतना समझ में? ठीक है। तो सरेंडर वैल्यू भी हमें क्लियर है, सो वही सरेंडर वैल्यू यहाँ हिंदी में लिखा हुआ, आप इसको बाद में भी पढ़ सकते हैं। चलिए अगला हम लोग बात करते हैं next one, let's talk about the paid up value. ये भी इंपॉर्टेंट, कंफ्यूज मत होइएगा, इसको बात करते हैं। चलिए now let's talk about the paid up value. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। Let's talk about this one. जैसे मान लेते हैं ये insurance है अपना, फर्स्ट ईयर है, पहला साल, दूसरा, तीसरा, ऐसे ही चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, मान लेते हैं दसवां साल, टेन, दस साल की अपनी पॉलिसी है, ये अपना पॉलिसी का टाइम है। ठीक, ध्यान से सुनिएगा। हम लोगों ने क्या किया, पॉलिसी का प्रीमियम है पचास हजार रुपये, fifty thousand rupees what this is the premium. इतना प्रीमियम है, कितना है भाई, पचास हजार रुपये साल का पैसा भरना है, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ हमें साल का प्रीमियम भरना है। पहले साल भरा, दूसरे साल भरा, तीसरे साल भरा, चौथे साल भरा। अब मैं कह रहा हूं insurance कंपनी से, साहब देखिए अब मैं प्रीमियम नहीं भर पाऊंगा, मैंने एक दो प्रीमियम मिस भी कर दिया, अब मैं साहब प्रीमियम नहीं भर पाऊंगा। इसका मतलब मैं पॉलिसी को सरेंडर करना चाहता हूं। अगर मैं अभी पॉलिसी सरेंडर कर दूं तो जो पैसा मेरे को मिलेगा वो सरेंडर वैल्यू कहलाएगा। अभी आप लोगों ने समझा, we have just discuss that. ठीक, लेकिन अब insurance कंपनी हमें क्या कह रही है कि साहब देखिए आप पॉलिसी बंद मत करिए। मान लेते हैं पचास हज़ार रुपये हम भर रहे थे तो दस साल बाद हमें मिलने वाला था, मान लेते हैं पचास लाख रुपए मान लेते हैं दस साल बाद मिलने वाला था, ऐसा था कुछ बड़ी स्कीम थी तो पचास लाख रुपए मिलने वाला था। चार साल हमने पैसा भरा, उसके बाद हमें लग रहा है यार पचास हज़ार रुपये साल का नहीं भर पाएंगे, तो हम पॉलिसी को सर बंद करना चाहते हैं। तो insurance कंपनी हमें एक ऑफर देती है। insurance कंपनी फ्रेंड्स क्या कर रही है, हमें एक ऑफर दे रही है, कह रही सर सुनिए, आप पचास हज़ार रुपये नहीं भर पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, हम एक काम करते हैं, हम आपकी जो बड़ी वाली पॉलिसी है जिसमें आप पचास हज़ार रुपये भरेंगे तो आपको पचास लाख मिलेगा, इस बड़ी पॉलिसी को हम छोटी पॉलिसी में बदल देते हैं, जिसमें क्या होगा, आपको पचास हज़ार रुपये सालाना प्रीमियम की जगह आपको बस दस हज़ार रुपये सालाना प्रीमियम भरना रहेगा, या मान लेते बीस हज़ार भरना रहेगा। और उसकी वजह से जो आपका दस साल बाद जो आपका कवरेज है तो आपको पचास लाख की बजाय आपको बीस लाख रुपए ही कवरेज मिलेगा। और जो आपने अभी ये जो तीन चार साल पैसे भरे हैं उसके हिसाब से हम उसका प्रीमियम आगे एडजस्ट भी कर देंगे, जो आपने भरा उसी रेशियो में उसका प्रीमियम आगे एडजस्ट भी कर देंगे। तो इसका मतलब एक बड़ी पॉलिसी को insurance कंपनी एक छोटी पॉलिसी में कन्वर्ट कर रही है, और ये छोटी पॉलिसी होने पर जो हमारे बेनिफिट मिल रहा है कि पचास लाख कहाँ मिल रहा था, अब बीस लाख मिलेगा, this twenty lakh rupees is what now it's known as a paid up value. So what is a paid up value? Paid up value क्या होती है, जब एक बड़ी insurance पॉलिसी को एक छोटी insurance पॉलिसी में कन्वर्ट किया जाता है विथ रिड्यूस प्रीमियम, छोटा प्रीमियम होता है, कवरेज भी कम हो जाता है। So now whatever the amount of coverage that we are getting इसको हम लोग पेड अप वैल्यू के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो इसको हम पेड अप वैल्यू कहते हैं। तो पचास हज़ार की अपनी पॉलिसी थी, लेकिन अब कंपनी कह रही है कि सर अब से आप क्या करिए, केवल बीस हज़ार रुपये प्रीमियम भरना स्टार्ट करिए, केवल बीस हज़ार रुपये भरिए, और जो आपने पिछला था वो हम इसमें एडजस्ट कर देंगे आगे उसी के अकॉर्डिंग। और हम पॉलिसी का लेकिन कवरेज भी आपका कम होगा। सर पहले आपको पचास हज़ार मिल रहा था, पचास लाख मिल रहा था, अब आपको बीस लाख रुपए मिले। सो दिस ट्वेंटी लाख रुपीज जो रिड्यूस पॉलिसी है is known as a paid up value, इसको हम पेड अप वैल्यू कहते हैं। The reduction of the policy because we are not able to pay that huge amount of the premium, उतना बड़ा हम प्रीमियम नहीं भर पा रहे हैं, तो ये हमें पॉलिसी को हमने छोटा किया है। We are shrinking the policy, we are reducing the policy so that we can in we can get the benefit of this one. आ रहा समझ में सभी को? ओके, दैट्स ग्रेट। चलिए इसका हिंदी में वर्जन देख लेते हैं, इसको पढ़ते हैं, समझ में आएगा हमें। यदि पॉलिसी धारक का एक निश्चित अवधि के बाद प्रीमियम का भुगतान करना बंद कर देता है तो बीमा कंपनियां पॉलिसी धारक को अपनी पॉलिसी को कम भुगतान वाली पॉलिसी में बदलने का विकल्प प्रदान करती हैं। इस विकल्प के तहत बीमा राशि भुगतान किए गए प्रीमियम की संख्या के अनुपात में कम हो जाती है और यदि बीमा राशि से संबंधित अन्य लाभ हैं तो वो भी अब कम हो जाएंगे, और कम होने के बाद जो आपको टोटल भुगतान किया जाएगा उसी को हम पेड अप वैल्यू कहते हैं। सो एक्चुअल में जब आपकी बड़ी पॉलिसी है उसको जब insurance कंपनी आपको ऑफर करती है छोटी पॉलिसी में कन्वर्ट करने के लिए, जब आप पॉलिसी कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं या प्रीमियम नहीं भर रहे हैं, तो वो जो छोटी पॉलिसी में कन्वर्ट होने पर जो बेनिफिट है उसको हम पेड अप वैल्यू कहते हैं। So in the case of the policy holder discontinues to pay the premium after a specified period of time, insurance company will offer the policy holder to an option to convert his policy into a reduced paid up policy. Under this option, the sum assured amount, इसको हम sum assured amount कहते हैं ना, the sum assured amount is reduced, वो reduce हो जाएगा in the proportion to the number of premium, जितना आपने प्रीमियम भरा उसके अकॉर्डिंग ये कम हो जाएगा। If the other benefits related to the sum assured is the payable, then these benefits will now be related to the reduced sum insured, which is the paid up value. तो जो आपका reduced sum assured amount जो बना है इसी को हम क्या कहेंगे, पेड अप वैल्यू कहेंगे। तो आपको जो छोटे बेनिफिट्स के साथ छोटी पॉलिसी में कन्वर्ट कर दिया गया उसको हम पेड अप वैल्यू कहेंगे। देखिए समझ में आया कि सही नहीं सभी को, कमेंट सेक्शन बताइए फटाफट, quickly let me know in the comment section. So with the help of the reduced benefits के साथ जो हम जाएंगे उसको हम कहेंगे पॉलिसी होल्डर।
सो रिड्यूस बेनिफिट्स के साथ हमें जो है चीज़ें देखने को मिलेंगी, तो उसको हम लोग कहेंगे paid up value. Paid up value is clear to everyone? Okay, that's great. ठीक है, पेड अप वैल्यू हमें समझ में आ गया। अगला हम लोग बात करते हैं EPLI, that is known as employees practices liability insurance. चलिए ईपीएलआई के बारे में बात करते हैं, ये भी इंटरेस्टिंग है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। इसका पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसमें ये पीडीएफ अपलोड कर दी जाएगी, तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल में ऐड करा दूंगा, उससे आप इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल पीडीएफ की टेंशन मत लीजिए। चलिए अब हम लोग बात करते हैं EPLI, that is employees practices liability insurance. ये क्या होता है फ्रेंड्स, बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए एम्प्लॉइज प्रैक्टिसेस लायबिलिटी insurance के अंदर क्या होता है, जैसे कई बार होता है कंपनी एम्प्लॉय के साथ कुछ गलत कर देती है, है ना, कंपनी ने एम्प्लॉय को बिना बताए निकाल दिया, उसके साथ कुछ सेक्सुअल हैरेसमेंट है, हैरेसमेंट का केस है, बिना नोटिस पीरियड के निकाल दिया, या उसके साथ कुछ कंपनी गलत करती है, तो ऐसे में एम्प्लॉय क्या करता है, फिर कंपनी के अगेंस्ट केस कर देता है, और ऐसे में कंपनी को ऐसे बहुत सारे केसेस से जूझना पड़ता है, और कई बार जब कंपनी केस हार जाती है तो उसको एम्प्लॉय को मोटा पैसा भी देना पड़ता है। अब यहां पर insurance कंपनी आती है, क्या insurance कंपनी आती, कंपनी से कहती सर देखो आपके ऊपर एम्प्लॉय जितने इस तरीके के केसेस करेंगे उन केसेस का सारा खर्चा, सारी जिम्मेदारी हमारी, और जितना हर्जाना देना पड़ेगा, जितना कंपनसेशन आपको देना पड़ेगा, जितना कोर्ट कहेगा वो सब हम भरेंगे, और ये कवरेज हम लेते हैं। तो इसको अब हम नाम देते हैं एम्प्लॉइज प्रैक्टिसेस लायबिलिटी insurance. तो एम्प्लॉइज प्रैक्टिसेस लायबिलिटी insurance के अंदर क्या होता है, जो insurance कंपनी है वो एम्प्लॉय अगर कंपनी पर कोई केसेस फाइल करता है और उसकी वजह से कंपनी की कोई लायबिलिटी बनती है, कंपनी की कोई देनदारी बनती है, तो उसका कवरेज insurance कंपनी अब करेगी। जैसे किस किस तरीके के केसेस कंपनी के खिलाफ हो सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट है, डिस्क्रिमिनेशन है, अनलॉफुल टर्मिनेशन है, ये मल्टीपल तरीके हैं जिसकी वजह से अगर कंपनी का एम्प्लॉय जो है उसके अगेंस्ट केस फाइल कर दे तो कंपनी को प्रोटेक्शन देने के लिए, कंपनी को कवर देने के लिए insurance कंपनी है, क्योंकि कंपनी कितने सारे केसेस लड़ेगी, कितना हर्जाना भरेगी, तो insurance कंपनी आगे कही हम सर अपने हिसाब से देखें, हमारी लीगल टीम रहेगी वो देखेगी, ठीक है, so they will cover. Okay, हाँ चलिए, कोई अगर जाना चाह रहा है बिल्कुल जा सकता है, आप बाद में भी देख सकते हैं। चलिए अगला हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स कोलेट्रल असाइनमेंट। ये कोलेट्रल असाइनमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए क्या होता है, जैसे मान लेते हैं किसी बंदे ने घर का लोन ले रखा है, घर का लोन ले लिया, और घर का लोन लेने के बाद ये हुआ कि घर का लोन तो ले लिया है लेकिन वो पैसा भर रहा है, और ऐसे में जो बंदा है उसको कुछ हो गया। अब ऐसे में उसको कुछ हो गया तो अब घर के लोन का पैसा कौन भरेगा? तो ऐसे में क्या कर सकते हैं हम, कोलेट्रल असाइनमेंट कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं, एक आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लेते हैं घर है, ये घर का लोन है पचास लाख का, और ये बंदा है जो पैसे वगैरह कमाता था, ये पैसा भरता था। इसने अपना एक insurance करा रखा है, insurance इसका करा रखा है इसने अस्सी लाख रुपए, अस्सी लाख रुपए का इसने अपना बीमा करा रखा है। अब इस बंदे को कुछ हो जाता है तो इसने insurance कंपनी से क्या कह रखा है कि साहब देखिए अगर मेरे को कुछ हो जाता है तो इस अस्सी लाख में से पचास लाख रुपए आप दे दीजिएगा किसको, बैंक को, ताकि मेरे घर पर बैंक कब्जा ना कर ले। और बाकी के जो बचे हुए तीस लाख रुपए हैं वो फैमिली मेम्बर्स वालों को, बीवी बच्चों को दे दीजिएगा। तो होता क्या है, जब हम कोई insurance में या तो हम अपनी जो हमारी जो वो है insurance पॉलिसी उसको गिरवी रख के, उसको कोलेट्रल करके, उसको इनडायरेक्टली गिरवी रख के या फिर हम लोन ले लें, या फिर हमारे ना रहने पर वहां पर पैसा है, इसको हम मॉर्टगेज प्रोटेक्शन insurance भी कहते हैं, जिसमें हमारा कवरेज होता है। कोलेट्रल असाइनमेंट में हम अपने insurance पॉलिसी के बदले लोन ले सकते हैं या उससे पैसा हम भरवा सकते हैं। जैसे मान लेते हैं मेरे पास एल आई सी की दस लाख की पॉलिसी है, मैं किसी भी बैंक के पास जाके पाँच छः लाख रुपए का लोन ले सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं पैसा नहीं भरूंगा बैंक का तो insurance कंपनी पैसा दे देगी किसको, बैंक को। तो आप उसको कोलेट्रल असाइनमेंट कहते हैं, जिसमें आप अपनी पॉलिसी के अगेंस्ट क्या कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं। So you can take loan against your insurance policy. तो आप अपनी insurance पॉलिसी के अगेंस्ट क्या कर पाएंगे, लोन ले पाएंगे। इसको हम लोग क्या कहते हैं, कोलेट्रल असाइनमेंट कहते हैं। ठीक है, चलिए अगला हम लोग बात करते हैं, next one is what, next one is contestability period. अब ये कंटेस्टेबिलिटी पीरियड क्या होता है इसको समझिएगा। कंटेस्टेबिलिटी पीरियड होता है फ्रेंड्स insurance कंपनियों को फर्जीवाड़े से बचाने के लिए। मान लेते हैं आज मैंने insurance कंपनी को फर्जी फर्जी बातें बताकर बीमा ले लिया और insurance कंपनी को छः महीने बाद पता चला कि सर ने फर्जी डॉक्यूमेंट्स लगा रखे थे, सर ने सारी झूठी बातें बता रखी थी, सब फेक इन्फॉर्मेशन दे रखी थी। तो ऐसे में insurance कंपनी के पास ये अधिकार होगा कि मेरी पॉलिसी को रिजेक्ट कर देगी और जितना प्रीमियम जितना पैसा मैंने भरा कुछ भी वापस नहीं करेगी। तो ये वो समय होता है जिसमें insurance कंपनी के पास ये अधिकार होता है कि पॉलिसी को कैंसिल कर दे। अमूमन एक से दो साल का समय होता है जिसमें आपकी पॉलिसी टेस्टिंग मोड में रहती है कि ऐसा नहीं आज बंदे ने insurance लिया और दस दिन बाद क्लेम मांग रहा है तो इसका मतलब कुछ गड़बड़ हो सकता है। तो कंटेस्टेबिलिटी पीरियड क्या होता है, ये insurance कंपनियों के लिए होता है और ये insurance कंपनियों को धोखाधड़ी से बचाता है कि उनको ये राइट देता है कि आप क्या कर सकते हैं, आप पॉलिसी को क्रॉस चेक कर सकते हैं और अगर कोई फेक इन्फॉर्मेशन, कोई मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन, कोई रॉन्ग डेटा अगर आप पाते हैं तो ऐसे में आप insurance पॉलिसी को कैंसिल कर दीजिए। And this time is known as contestability period. और ये जनरली अमूमन एक से दो साल का होता है और ये insurance कंपनीज को लॉस से बचाने के लिए होता है। देखिए हाइपोथेटिकेशन लाइन और जो है मॉर्टगेज है ना, ये बैंक के टर्म्स में आते हैं, जब हम लोन वगैरह पढ़ेंगे तो वहां पर डिस्कस करेंगे। ठीक है, हाइपोथेटिकेशन क्या होता है, लाइन क्या होता है, कोलेट्रल क्या होता है, मॉर्टगेज क्या होता है, वो हम जब बैंक वाला पार्ट पर डिस्कस करेंगे तो आप वहां पर कवरेज करेंगे। ठीक है, हाँ, आपको बैंक को बिल्कुल इन्फॉर्म करना पड़ेगा, बिल्कुल प्रेमजीत, आपको बैंक को डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, आपको बैंक को डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, insurance पॉलिसी के डॉक्यूमेंट आपके बैंक के पास जमा होंगे, ठीक है। तो कंटेस्टेबिलिटी पीरियड हमें समझ में आ गया, आपकी जीवन पॉलिसी के प्रभाव में आने के एक से दो साल के बाद प्रतियोगिता की अवधि मतलब कंटेस्टेबिलिटी पीरियड रहता है, और इस कवरेज के दौरान अगर कंपनी को कोई मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन, कोई रॉन्ग डेटा, कोई रॉन्ग इन्फॉर्मेशन अगर मिलती है तो ऐसे केस में वो हमारी पॉलिसी को क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। हाइपोथेटिकेशन हम व्हीकल के केस में रखते हैं, जिसमें जो एसेट है, जो सिक्योरिटी है, वो आपके साथ ही रहती है और मालिकाना हक रहेगा insurance कंपनी का, मतलब जो लोन वाली कंपनी उसका। चलिए नेक्स्ट वन बात करते हैं, अगला देखते हैं friends, next one is contingent beneficiary. अगला हमारे पास है कंटिजेंट बेनिफिशियरी। ये क्या होता है कंटिजेंट बेनिफिशियरी, ध्यान से देखिए। ये हस्बैंड है, इसने insurance करा रखा अपना और वाइफ को अपने बना रखा नॉमिनी। लेकिन सवाल ये उठता अगर हस्बैंड को कुछ हो गया तो पैसा किसको मिलना चाहिए, वाइफ को मिलना चाहिए। लेकिन सवाल ये है वाइफ ही नहीं मिल रही अब, ये कहीं मिसिंग है या कहीं गायब हो गई है या कहीं चली गई है, ये मिल नहीं रही है। अब ऐसे में insurance कंपनी पैसा किसको दे, क्योंकि फर्स्ट नॉमिनी तो ये है। तो अगर मेन नॉमिनी जो है वो मिसिंग है, वो मेन नॉमिनी नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसे में insurance कंपनी क्या करती है, जो सेकंड नॉमिनी या जो कंटिजेंट बेनिफिशियरी है या जो सेकंड नॉमिनी अगर मैं इनडायरेक्टली कहूं, उसको पैसा देती थी जो सबसे क्लोजेस्ट रिलेशन में होगा, मतलब उसके बच्चे जैसे। तो ये बच्चे इनडायरेक्टली सेकंड नॉमिनी की तरह काम करेंगे और इनको insurance का पैसा दे देगी insurance कंपनी। इसको हम, इनको हम कहते हैं कंटिजेंट बेनिफिशियरी। नॉमिनी आपको पता है, नॉमिनी तो ये है, लेकिन इस नॉमिनी नहीं मिल रहा है तो हम पैसा किसको दें, अब हम दे देंगे कंटिजेंट बेनिफिशियरी को। तो ये बंदा क्या कहलाएगा, कंटिजेंट बेनिफिशियरी कहलाएगा, जिसमें हम इसको पैसा जो है क्या कर रहे हैं, दे रहे हैं। So this one is known as what is known as contingent beneficiary. तो I think आपको कंटिजेंट बेनिफिशियरी समझ में आ गया। What is contingent beneficiary, जिसमें हम जो मेन बंदा है वो मिसिंग है तो हम लोग इसको जो है पैसा जो है क्या कर रहे हैं, दे दे रहे हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या किस नाम से जानेंगे, कंटिजेंट बेनिफिशियरी के नाम से जानेंगे, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वन। तो कंटिजेंट बेनिफिशियरी हमने देखा जो मेन नहीं है तो उसको हम दे देंगे, ठीक है। चलिए अगला हमारे पास material misrepresentation. Material misrepresentation friends बहुत ही आसान है। मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन के केस में क्या होगा, तो सेकंड नॉमिनी जो भी होगा, फादर अगर मदर है तो उनको भी मिल जाएगा अगर वो सेकंड नॉमिनी है तो, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन मतलब फ्रॉड। अगर हम insurance कंपनी को कोई भी फर्जी दस्तावेज, कोई भी फेक डॉक्यूमेंट, फेक इन्फॉर्मेशन देते हैं तो हमारी पॉलिसी का फायदा हमें नहीं मिलेगा और इसी को हम मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन कहते हैं। और ऐसे में कंपनी जब हम क्लेम करेंगे तो पैसा रिजेक्ट कर देगी, पैसा नहीं देगी, कोई क्लेम नहीं मिलेगा, कोई पैसा नहीं मिलने वाला। So what is material misrepresentation, कि अगर हमने कोई फेक डॉक्यूमेंट, कोई फेक इन्फॉर्मेशन, कोई फेक डेटा अगर हमने दिया तो ऐसे केस में वहां पर क्लेम रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक है। So the claim will reject और पैसा हमें कोई मिलने वाला नहीं। इसको हम मटेरियल मिसप्रेजेंटेशन के नाम से जानते हैं।
चलिए कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने का एफर्ट करते हैं, प्रयास करते हैं। आगे मैं और आपको क्वेश्चंस कराऊंगा, आगे मैं एक दो सेशंस और आपके साथ करूंगा। चलिए बात करते हैं, which principle states that the insurance must be disclose all the relevant information to the insurer. चलिए थोड़ा सा दिमाग लगाइए, बताइए कौन सा प्रिंसिपल कहता है कि हमें insurance कंपनी को सारी बातें सही ढंग से बतानी चाहिए। I think किसी का गलत नहीं होने वाला। कौन सा होगा? <clears throat> Principle of utmost good faith. तो principle of utmost good faith क्या कहता है कि जो भी हमने insurance ले रखा है उसकी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन, सारी की सारी बातें हमें बिल्कुल सही तरीके से insurance कंपनी को बतानी है। ठीक, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वन। अगला हमारे पास, which principle ensures that the insured is compensated not more than the actual loss. कौन सा प्रिंसिपल कहता है कि भाई नुकसान जो है वो जितना नुकसान हुआ उससे ज़्यादा पैसा नहीं मिलना चाहिए, एक्चुअल लॉस से ज़्यादा पैसा नहीं देना चाहिए। जितना का नुकसान हुआ, insurance is not for the profit, it's only to compensate our losses. केवल नुकसान की भरपाई के लिए होता है, ना कि प्रॉफिट कमाने के लिए। तो कौन सा प्रिंसिपल आपको याद हो तो प्रिंसिपल ऑफ इंडेमनिटी हमने पढ़ा था, क्षतिपूर्ति का सिद्धांत, कि सर insurance जो है वो लॉसेस को कंपनसेट करने के लिए, ना कि आपको प्रॉफिट जनरेट करने के लिए। तो ये हमें क्या करेगा, ये हमें प्रॉफिट जनरेट करने के लिए नहीं, ये हमारे लॉसेस को कवर अप करने के लिए क्या करेगा, काम करेगा। अगला देखते हैं, which principle allows the insurer to recover their losses from the third party who is responsible for the loss. कौन सा ऐसा नियम है जो insurance कंपनी को यह अधिकार देता है कि भाई आप तीसरी पार्टी से पैसा रिकवर कर लीजिए अगर कोई नुकसान होता है। तो आपको याद हो मैंने बताया था आपको principle of contribution, principle of contribution, contribution के अंदर क्या होगा, insurance कंपनी के पास पैसा वसूलने का अधिकार होता है, है ना, प्रिंसिपल ऑफ कंट्रीब्यूशन, जिसमें हम क्या करेंगे, पैसा रिकवर करने के लिए काम कर सकते हैं अगर वहां पर पैसा जो है हमें सही तरीके से दिया नहीं गया है। तो प्रिंसिपल ऑफ क्या काम करेगा, कंट्रीब्यूशन। चलिए अगला देखते हैं, which principle states that the insured must have financial और other interest in the subject matter to the insurance policy. इनमें से कौन सा प्रिंसिपल कहता है कि अगर हमने कोई भाई insurance ले रखा है तो हमें जो insurance पॉलिसी है उसमें हमारा कोई इंटरेस्ट, कोई जो एसेट है उसमें कोई ना कोई इंटरेस्ट हमारा होना चाहिए, हमारा हित होना चाहिए उसमें। तो हमने पढ़ा था principle of insurable interest. I think आप सभी लोग अच्छे से कनेक्ट कर पा रहे होंगे सारी चीज़ें जो हमने ऑलरेडी ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर रखे हैं। इसके बाद हम देखते हैं insurance की हिस्ट्री और insurance के कंसेप्ट्स में कुछ आगे आपके साथ डिस्कस करूंगा, बट अभी बताइए, when was the insurance related development authority of India was set up. तो insurance act 1999, IRDAI act 1999 बना था, है ना, जो कि मल्होत्रा कमेटी के रिकमेंडेशन पर आया था। हम आगे बात करेंगे। कब general insurance corporation of India act setup हुआ, तो in year 1972। GIC act, general insurance business corporation act 1972 was formed.
ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये सारे पॉइंट्स आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आए होंगे। इसके साथ ही साथ लाइव बैचेस चल रहे हैं आपके NICL AO के, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस, जर्नलिस्ट पोस्ट के लिए स्पेशली ये लाइव बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं ट्वेंटी थर्ड से, ट्वेंटी थर्ड ऑफ जैन से, इसमें मैं आपका पूरा insurance पोर्शन फरवरी तक पूरा कवर अप कर दूंगा। प्रीलिम्स मेंस के लिए NICL AO के लाइव बैचेस आप इसको भी देख सकते हैं। इसके अलावा UIIC का AO के लिए वीडियो कोर्स है, जो कि जिसमें रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको सारे सब्जेक्ट, मेरा सब्जेक्ट आपको पूरी तरीके से लाइव फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। So I will cover the insurance part on the live segment, तो लाइव में मैं आपकी सारी चीज़ें कवर अप करूँगा। इसके अलावा मेरा एक लक्ष्य फाउंडेशन बैच जो है कल से स्टार्ट हो रहा है, जिसमें हम जो है ऑलमोस्ट डेढ़ सौ घंटे से ज़्यादा की चीज़ें कवर अप करेंगे। डेढ़ सौ मतलब छः महीने से ज़्यादा का ये कोर्स होगा, जिसमें फाइनेंशियल अवेयरनेस, बैंकिंग प्लस पूरे एक साल का करंट अफेयर्स मैं आपका इसमें कवर अप करूंगा, और जिसमें आपको एक साल का पूरा करंट अफेयर्स में कवर अप रहेगा from the January to December 2024। तो 2024 का पूरा करंट अफेयर्स आपको इस पर्टिकुलर बैच के अंदर मिलेगा। अगर आप चाहते हैं ये सारे बैचेस एक ही जगह लेना, सो आपके पास ऑप्शन है किसका, महापैक का। And within the Mahapack you can get all these batches within this one. तो अगर आप ऑलरेडी महापैक का हिस्सा है तो आप ये सारे बैचेस देख सकते हैं, अगर नहीं है तो बिल्कुल आप महापैक का हिस्सा बनिए। आपको कोड यूज़ करना है to get the maximum discount Y eight fifty six. So this is my referral code, आप इसको यूज़ कर सकते हैं to get the maximum discount, और महापैक के अंदर आपको ये सारे के सारे बैचेस के बेनिफिट्स मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक और शेयर करिए, और आप सभी लोग कमेंट सेक्शन जरूर बताइएगा बाद में सेशन कैसा लगा आप लोगों को। पीडीएफ जो है उसका लिंक जो है टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं ऐड करा दूंगा, उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, सो आई ऐड दैट, तो वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। इसके अलावा वन मोर इंपॉर्टेंट पॉइंट, मैंने आपके लिए insurance की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट ऐड कराई है, है ना। अगर आप insurance कवर अप करना चाहते हैं इन डिटेल, तो मैंने insurance को कवर अप कराया, मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ आपको देखने को मिलेगा insurance. तो insurance की पूरी की पूरी प्लेलिस्ट ऐड कराई है और आप insurance की पूरी प्लेलिस्ट आप देख सकते हैं, ठीक है, जिसमें मैंने आपके लिए insurance के सेशंस पूरे के पूरे कवर अप किए हैं और आप इन डिटेल आप उसको देख भी सकते हैं फॉर द रिवीजन प्रोस्पेक्टिव। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये जो वीडियो चल रही है इसमें आप डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाएंगे, इसी के डिस्क्रिप्शन में, तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको पूरी insurance की प्लेलिस्ट देखने को मिलेगी जिसमें मैंने insurance के सारे ये सेशंस करा रखे हैं। तो आज का आप सेशन कर रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में एक insurance की प्लेलिस्ट भी है जिसमें ऑलरेडी सारे जो मैंने insurance के आठ दस सेशन करा रखे हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगे, सो आप उनको भी देख लीजिएगा। पीडीएफ जो है टेलीग्राम लिंक पर मिल जाएगी। तो इससे पहले जो insurance के सारे सेशन है UIIC NICL के आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, उनको भी आप यहाँ से कवर अप कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये सारे पॉइंट्स आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। ठीक है, तो अभी के लिए इतना करते हैं, see you in the next session, एक और मैराथन सेशन के साथ में आगे आपसे मिलूंगा। Till then bye bye, take care, thank you very much, do like and subscribe the channel, thank you.